बहुत ही अच्छा लग रहा है क्योंकि हमारा टीम क्वार्टर फाइनल जीत के सेमी में गया है। इतना उम्मीद नहीं था हमारे टीम से, लेकिन टीम बच्चे लोग भी अच्छा खेल रहे हैं और अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं, तो हम लोग आगे पहुँचे।
भावेश, लगा था कि कहीं मैच जा रहा है, किसी वक्त लगा था?
लगा था जब तक तो किरण पवार ग्राउंड पे था तभी लगा था कि मैं मैच उड़ा के लेके जाएगा, क्योंकि उसका विकेट गिरने के बाद हम लोग ज़्यादा मैच में घुस गए।
कुछ मैसेज अपने फैन फॉलोअर्स के लिए?
कुछ नहीं, ऐसे ही सपोर्ट करते रहो।
Thank you so much.
तो चलते हैं कमेंट्री बॉक्स में।
आणि आजच्या दिवसातला महत्त्वपूर्ण सामना असणार आहे सुपर एट मधला हा शेवटचा सामना आणि तो असेल CHALLENGE SPORTS विपक्ष BALAJI GLOBAS INDUSTRIAL PARK. नाणेफेक जिंकून बालाजी स्पोर्ट्स इंडस्ट्रियल पार्कने क्षेत्ररक्षण निवडलं आणि CHALLENGE SPORTSला फलंदाजीसाठी आमंत्रित केलं आणि फलंदाजी करण्यासाठी दोन फलंदाज स्टार्टिंग ऑर्डरसाठी बिलाल शेख आणि त्याच्या सोबतीला सचिन भोईर.
भारतीय समयानुसार घड़ी में ठीक इस समय पाँच बज रहे हैं और ये मैच अब शुरू होने जा रहा है। टॉस जीतकर BALAJI GLOBAS INDUSTRIAL PARK ने पहले फील्डिंग करने का निर्णय लिया है। सूरज केने मैच की पहली गेंद लेकर सामने है बिलाल शेख। पहली गेंद पर जगह जगह मिली, उसका फायदा उठाया, कवर्स के ऊपर से गेंद सीमा रेखा के बाहर, छह रन।
ये ना सूरत देखते हैं ना सीरत देखते, ये टीम की जरूरत देखते. आणि आलेल्या पहिल्याच बॉलवर चौकार. बघा किती चांगल्या पद्धतीने जागा बनवलेली, जागा बनवून बॉलला एक्स्ट्रा कव्हर कव्हर बाउंड्री लाईनच्या दिशेने पाठवलंय चार धावांसाठी. सकाळी देखील पहिल्या सामन्यामध्ये चौकाराने सुरुवात केली होती आणि आता मात्र षटकाराने सुरुवात करतोय या महत्त्वपूर्ण सामन्याची.
सुबह के मैच में बिलाल शेख हिट विकेट का शिकार बने थे। पहली गेंद पर चौका लगाया था, दूसरी गेंद पर भी उन्होंने चौका तो जड़ा था, लेकिन स्विच हिट खेलने के चक्कर में वो हिट विकेट आउट हुए थे। गजब की शुरुआत की है इस मैच में बिलाल शेख ने। अगली गेंद right arm over the wicket, इस बार स्वीप कर दिया है, बिल्कुल खाली क्षेत्र में, फील्डर बहुत दूर नजर आ रहे हैं, गेंद निकल गई स्क्वायर लेग सीमा रेखा के बाहर, चार रन।
काय आत्मविश्वास आहे. या अगोदरचा पहिला बॉल जर आपण पहिला एक्स्ट्रा बॉल बाउंड्री लाईनच्या दिशेने मारला आणि पुढचा बॉल खूप चांगल्या पद्धतीने पॅडल स्वीप करून बॅकवर्ड स्क्वेअर लेग रिजनमध्ये पाठवलाय. सहा नंतर चार धावाची चांगली सुरुवात. सहा आणि चार एकूण मिळून होतात दहा धावा.
इसे कहते हैं गेंदबाज के मन को पढ़ना। देखिए पहले ही तैयार थे, उनको पता था कि ये गेंद आगे रखने वाले हैं और बहुत ही बढ़िया स्वीप शॉट फ्रंट फुट पर आकर बहुत ही नियंत्रण के साथ खेले हैं बिलाल शेख।
सूरज केणे हा देखील तालुका क्रिकेटमधला एक दर्जेदार गोलंदाज ठरलेला आहे, पण त्याच्या विरोधात बिलाल शेखची खेळी देखील तितकीच महत्त्वाची ठरणार आहे, कारण सर्वात जास्त फलंदाजीच्या धावा जोडणारा फलंदाज बिलाल शेख तुम्हाला खेळपट्टीवर पाहायला मिळतोय पूर्ण भिवंडी प्रीमियर लीग या SEASON 2 मधला.
शुरुआत से ही दबाव में गेंदबाज, इस बार जगह बनाई, गेंद हवा में है, बैकवर्ड पॉइंट पर खिलाड़ी उनके ऊपर से कैच करने की कोशिश विफल हुई और गेंद बैकवर्ड पॉइंट बाउंड्री के बाहर, एक और चौका।
संधी चालून आली होती आणि थोडासा दूर होता क्षेत्ररक्षक, नक्कीच प्रयत्न त्यांनी चांगला केला होता. जागा बनवून बॉलला पुन्हा एकदा आपण पाहिलं तर स्लाइस केलं जातंय, पॉईंटच्या डोक्यावरून बॉलला बाहेर काढायचं होतं, थोडासा नीती चुकली होती, पण त्यानंतर थोडासा क्षेत्ररक्षक नाराज असेल कारण हा चान्स कन्वर्ट करणं गरजेचं होतं. या चार धावांच्या वाढीने धावसंख्या जाऊन पोहोचते चौदा या आकड्यावर.
हालांकि आसान मौका तो नहीं था, लेकिन इतना बड़ा मैच जब आप खेलते हो, सुपर एट का मुकाबला, नॉकआउट मैच, तो कहीं ना कहीं मैच जीतने के लिए मुश्किल से मुश्किल कैचेस भी आपको लपकने होंगे। बिलाल शेख बहुत ही खतरनाक नजर आ रहे हैं, शानदार शुरुआत की है उन्होंने, पहली गेंद पर छक्का, उसके बाद दो लगातार चौके।
और फिर से थोड़ा सा रूम बनाकर खेलना चाहते थे, इस बार अच्छी गेंद थी, थोड़ा आगे रखा था, ऑफ स्टंप के बाहर बीट किया बिलाल को।
कारण आपण क्षेत्ररक्षकाचा आढावा घेतला तर ऑफ साईडला पाच क्षेत्ररक्षक इनफिल्डच्या आतमध्ये तैनात केलेले तुम्हाला पाहायला मिळतात. शॉर्ट थर्ड मॅन आहे, पॉईंट कव्हर, एक्स्ट्रा कव्हर आणि मिड ऑफ असे पाच क्षेत्ररक्षक आहेत. त्यांना भेदण्याचा कुठेतरी प्रयत्न बिलाल शेखचा वारंवार होतो, त्यामुळे जागा बनवून खेळण्याचा प्रयत्न दिसतोय आणि या बॉलवर कुठेतरी अ, सूरज केणे परत एकदा कमबॅक करण्याचा प्रामाणिक प्रयत्न, बॉल जातोय डॉट.
धीरे धीरे सूरज पश्चिम की तरफ झुकता हुआ और बालाजी के सूरज दौड़ते हुए। बहुत अच्छी गेंद, ये चतुराई भरा परिवर्तन, धीमी गति की गेंद थी, बिलाल जैसे बल्लेबाज को खामोश रखा गया इस गेंद पर, मजबूर किया कि इस गेंद को वो सम्मान दे।
Speed variation with off cutter, खूप चांगला ताळमेळ या ठिकाणी बॉलचा पाहायला मिळाला आणि बिलाल कुठेतरी आता थांबतोय. पहिल्या तीन बॉलवर बिलालने मात्र टॉप गिअरमध्ये फलंदाजी केली होती आणि आता मात्र कुठेतरी सावधानी पाहायला मिळते बिलालच्या फलंदाजीमध्ये.
बिलाल शेख की हमेशा ये रणनीति रही है कि वो शुरुआत से ही आक्रमण करते हैं और अच्छे अच्छे बॉलर्स को सेटल नहीं होना देना चाहते हैं, लेकिन अच्छी वापसी करते हुए सूरज के ने पिछली दो गेंदों पर कोई रन नहीं बना है। पहले ओवर की आखिरी गेंद, right arm over the wicket, reverse खेलने की कोशिश, हल्की सी आह निकली वहां पर गेंदबाज के मुंह से, क्योंकि गेंद बल्ले की काफी करीब से निकल गई विकेट कीपर के पास। एक और डॉट गेंद और इसके साथ ही पहले ओवर का खेल समाप्त होता हुआ। CHALLENGE SPORTS की अच्छी शुरुआत फिर भी कही जा सकती है। स्कोर चौदह रन बिना किसी नुकसान के।
पहिले तीन बॉल बिलाल शेखचे होते आणि पुढचे तीन बॉल सूरज केणेचे होते आणि म्हणजेच काय इक्वॅलिटी तुम्हाला या षटकामध्ये पाहायला मिळाले आणि चांगली दमदार सुरुवात आपण म्हणू शकतो, कारण विकेट डाऊन झाला नाही CHALLENGE SPORTS टीमचा आणि बिलाल शेखचं फॉर्ममध्ये परत येणं हे देखील महत्त्वाचं होतं CHALLENGE SPORTS टीमसाठी.
इस टूर्नामेंट में वैसे देखा जाए तो मनीष टॉस उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहा नहीं है ज़्यादातर matches में, क्योंकि दिन की रोशनी में मुकाबले हुए हैं और हम देखें तो शाम के matches में खासतौर पर हालांकि टॉस थोड़ा इंपॉर्टेंट रहा है। राजस्थान रॉयल्स के कैप्टन से आप पूछिए, उन्होंने दो बार ऐसा किया था, शाम के मैच में टॉस जीतकर पहले फील्डिंग ली थी और दोनों matches में उनको हार मिली थी।
एक्झॅक्टली धाडसी निर्णय आहे या ठिकाणी BALAJI GLOBUS INDUSTRIAL PARKच्या कॅप्टनचा. संध्याकाळचं सत्र आणि नाणेफेक जिंकून क्षेत्ररक्षण हा देखील मला थोडासा न पटण्यासारखा निर्णय वाटतोय,
जी हाँ, क्योंकि ब-, आधे घंटे का समय रहता है एक इनिंग्स के लिए, छः ओवर्स के लिए, वो आधा घंटा यदि गेंदबाज लेते हैं तो साढ़े पाँच बजे खेल समाप्त हो सकता है इस पारी का। हालांकि पहला ओवर थोड़ा जल्दी किया है ये कहा जा सकता है, लेकिन कम से कम मुझे लगता है कि पाँच बजकर पच्चीस मिनट तक ये खेल चल सकता है। बल्लेबाज यदि ज़्यादा रन बनाएंगे तो और ज़्यादा समय लग सकता है पारी खत्म होने में, और उसके बाद जब BATTING करने के लिए बालाजी के बल्लेबाज आएंगे तो कहीं ना कहीं दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। नया ओवर लेकर गेंदबाज तैयार होते हुए हाजी समद सेठ एंड से सागर भोईर। शानदार शॉट, पॉइंट के सामने से निकाला, चार रन।
काय दर्जेदार स्क्वेअर कट, अ, न-, मनामध्ये साठवून ठेवणारी ही स्क्वेअर कट तुम्हाला पाहायला मिळाले, अ, ते म्हणजेच सचिन भोईरच्या बॅटमधून. बघा थांबला, पाहिलं, त्यानंतर शेवटच्या क्षणी बॅकफूटवर बॅलन्स करून बॉलला स्क्वेअर ऑफ द विकेट खेळलंय, पॉईंटच्या क्षेत्ररक्षकाच्या बा-, बाजूने बॉलला पाठवलंय डीप पॉईंट सीमारेषा पार चार धावांसाठी.
नजाकत भरा स्ट्रोक। सचिन भोईर ने भी अच्छा फॉर्म दिखाया है इस टूर्नामेंट में। थोड़ी सी जगह मिली, हल्का सा रूम बैट्समैन ने भी बनाया, बैकफुट पर जाकर गेंद को कट किया। कवर पॉइंट पर खिलाड़ी है वहां पर, उन्होंने डाइव लगाकर रोकने की कोशिश भी की थी लेकिन कोई मौका नहीं था। चौके से अपने पारी का आगाज करते हुए चैलेंज के कप्तान सचिन भोईर।
इस बार सामने लॉफ्ट कर दिया है, लॉन्ग ऑन पर खिलाड़ी मौजूद है और एक आसान सा कैच, विकेट का पतन होता हुआ। इस बार ताकत नहीं झोंक पाए थे स्ट्रोक में, कहीं ना कहीं अधूरे मन से स्ट्रोक खेलने का प्रयास किया और उसमें फंस गए सचिन भोईर।
नियंत्रण चुकलं बघा. या अगोदरच्या बॉलवर चौकार आला होता, स्ट्राईक रोटेट करू शकले होते कारण खूप चांगल्या फॉर्ममध्ये बिलाल होता, सरळ बॉल पुढे ठेवला होता आणि ताकदीचा अभाव जाणवला या स्ट्रोक एक्झिक्युशनमध्ये आणि त्यामुळेच लॉंग ऑन रिजनमध्ये झेलचीच्या स्वरूपात फलंदाज बाद होतोय सचिन भोईर आणि सचिन भोईरची जागा भरून काढण्यासाठी नवीन फलंदाज मैदानाच्या आतमध्ये इन होतोय अवी पाटील.
अच्छी शुरुआत की थी और मेरे ख्याल से इस गेंद पर वो थोड़े से दुविधा में रहे कि फिर से शायद वो कट शॉट के, पंच शॉट के बारे में सोच रहे थे, स्क्वायर ऑफ द विकेट खेलने के बारे में सोच रहे थे, लेकिन ऐसे में उन्होंने स्ट्रोक खेला सामने की तरफ। बैट का पूरा फ्लरिश भी नहीं था, वो ज़्यादा देखने को मिलता भी नहीं है उनके बड़े स्ट्रोक्स में, लेकिन कहीं ना कहीं अधूरे मन से स्ट्रोक खेला गया और एक आसान सा कैच लॉन्ग ऑन की दिशा में। 18 पर गिरा है पहला विकेट।
पूर्वनियोजित फटका तुम्हाला जास्त यश क्रिकेटमध्ये मिळवून देऊ शकत नाही आणि बॅटचा फेज आता सरळ रेषेत वर घेऊन गेले होते, पण मी नक्की तेच सांगेन की स्ट्रोक सिलेक्शन कुठेतरी फसलं होतं, ताकदीचा अभाव जाणवला, त्यामुळेच लॉंग ऑन क्षेत्ररक्षकाच्या हातामध्ये हा सहज सोपा झेल गेलाय.
अभी पाटिल ने सुबह के मैच में अच्छी बल्लेबाजी की थी। अंडर प्रेशर पुल के आते ही गजब का स्ट्रोक, बिल्कुल खाली क्षेत्र में काउ कॉर्नर के ऊपर से 4 रनों का इशारा।
क्या बात आहे, असं वाटते तर पॅव्हेलियन बॉक्समधूनच सेट होऊन आलेले आहेत की काय, कारण जबरदस्त BATTING या ठिकाणी होते दोन्ही फलंदाजांची. बिलाल शेखचं नक्कीच चांगलं प्रदर्शन नेहमीच राहिलेलं आहे, पण बिलाल शेखच्या साथीने त्याचे सहखेळाडू देखील चांगला खेळ करतायत, ही जमेची बाजू ठरते CHALLENGE SPORTS टीमसाठी.
CHALLENGE SPORTS सबसे आक्रामक टीम रही है कहीं ना कहीं इस पूरे प्रतियोगिता में। उनके बल्लेबाजों ने काफ़ी ज़्यादा एग्रेशन दिखाया है और बहुत अच्छे रन्स भी बनाए हैं। दो दफ़ा उन्होंने 100 से अधिक रन्स बनाए हैं। केतन मात्रे आपकी स्क्रीन पर, ये भी बहुत बढ़िया फॉर्म में नजर आए हैं BALAJI GLOBUS INDUSTRIAL PARK की ओर से। पटकी हुई गेंद इस बार पीछा किया था, थोड़े लेट हो गए स्ट्रोक में, हालांकि दिशाहीन गेंद है, वाइड घोषित कर दिया है अंपायर ने। स्कोर आगे बढ़ता हुआ CHALLENGE SPORTS का 23 रन एक विकेट के नुकसान पर।
बाउन्स घेतलेला बॉलला ऑन दी टोज येऊन बॅकवर्ड पॉईंट रिजनमध्ये खेळून काढायचं होतं, इनफिल्डच्या डोक्यावरून ड्रिल करून ते दाखवत आहेत, पण मात्र कुठे संपर्क होऊ शकला नाहीये. अवी पाटील तुम्हाला स्ट्राईक एंडला पाहायला मिळतात आणि या एका धावेच्या वाढीने धावसंख्या जाऊन पोहोचते ती म्हणजे 23 या आकड्यावर.
सागर भोईर हमेशा एक विकेट टेकिंग ऑप्शन रहे हैं। ओ, ये हवा में खड़ी हो गई है, बहुत बड़ा लीडिंग एज और एक आसान सा कैच, एक और विकेट झटक लिया है सागर भोईर ने।
आणि तुम्ही उल्लेख केला होता की सागर भोईर हा विकेट टेकर गोलंदाज म्हणून नेहमीच ठरलेला आणि लगेच पुढच्याच बॉलवर विकेट मिळते आणि BALAJI GLOBUS INDUSTRIAL PARK खरंच आता चांगली कामगिरी करते. पहिल्या षटकामध्ये मात्र कुठल्या तरी पहिले 3 बॉल महत्त्वाचे ठरले होते CHALLENGE SPORTS टीमसाठी, त्या 3 बॉलवर धावा आल्या होत्या, पण त्यानंतर मात्र समान कालांतराने विकेट जात राहिले.
बल्ले का फेस बहुत जल्दी बंद कर दिया था और जितनी तेज़ रफ्तार से गेंद के आने की उम्मीद थी उतनी तेज़ रफ्तार से शायद नहीं आई थी, थोड़ा जल्दी खेल बैठे थे, उस वजह से बल्ले का लीडिंग एज लगा और हवा में सीधी खड़ी हो गई थी। बहुत आसान कैच था, फील्डर ने कोई गलती नहीं की। तो ये दूसरा विकेट गिरा है जबकि स्कोर है 23 रन।
कुठेतरी आता कु- दबावामध्ये दिसतो CHALLENGE SPORTS हा संघ, कारण झटपट दोन महत्त्वपूर्ण फलंदाज बाद झाले. सचिन भोईरचं कुठेतरी एक टचमध्ये होता बॅटर, तो बाद झाला आणि त्याच्या मागोमाग अभि पटेल देखील या डावाची सुरुवात चौकाराने केली होती, पण मात्र ते कुठेतरी टिकवता आलं नाही सातत्य आणि त्यामुळेच दोन महत्त्वपूर्ण फलंदाज बाद होऊन आता all India icon player Arab Shaikh तुम्हाला खेळपट्टीवर जाताना पाहायला मिळतोय नॉन स्ट्राईक एंडला.
CHALLENGE SPORTS लगातार तीसरा नॉकआउट मैच खेल रही है BPL SEASON 2 में। उनके सामने है BALAJI GLOBUS INDUSTRIAL PARK, जिन्होंने ग्रुप ए में बहुत ही ज़बरदस्त प्रदर्शन किया था। बेहतरीन गेंद, इस बार यकायक गेंद ऊपर उठी थी, अतिरिक्त उछाल, बिलाल भी थोड़े से अचंभित हो गए।
रायझिंग डिलिव्हरी, टप्पा पडल्यानंतर अनपेक्षित उसळी हा बॉल घेतोय आणि उजव्या बाहेर बॉलला ठेवण्यात आलं होतं, कव्हर आणि पॉईंट रिजनमध्ये खेळून काढायचं होतं, पण मात्र कुठेतरी कनेक्शन होऊ शकलं नाही. बिलाल हा देखील आता कुठेतरी स्ट्रगल करताना पाहायला मिळतोय, कारण पहिले तीन बॉलवर चौदा धावा होत्या, पुढचे चार बॉलवर त्याला मात्र एकही धाव गोळा करता आलेली नाहीये.
अच्छी वापसी रही है इस मैच में अभी तक के खेल में BALAJI GLOBUS INDUSTRIAL PARK की। इस बार रूम बनाकर कट करना चाहते थे, ये गेंद थोड़ी नीची रही, दोहरा उछाल है इस विकेट में और उस वजह से BATTING करना उतना भी आसान नहीं है। काफ़ी खतरनाक स्ट्रोक रहता है ये जब गेंद स्टंप्स के नज़दीक होती है। बाल बाल बच गए बिलाल शेख और इसके साथ ये सफल ओवर समाप्त होता हुआ सागर भोईर का। दो ओवर की समाप्ति, स्कोर है 23 रन दो विकेटों के नुकसान पर।
जर स्कोअर शीटवर आपण नजर टाकली तर आपण बिलाल शेखच्या फलंदाजाकडे घेऊन जाऊया. तर पहिल्या बॉलवर षटकार, त्यानंतर दोन चौकार, त्यानंतर बॅक टू बॅक पाच बॉल डॉट. हे पाच बॉल डॉट देखील एक वेगळीच कहाणी सांगून जातात, कारण चांगली गोलंदाजी आपल्याला पाहायला मिळाली आहे ती म्हणजेच सूरज केणेचे पहिल्या षटकात शेवटचे तीन बॉल आणि त्यानंतर त्याला मिळालेली सागर भोईची साथ.
हालांकि इस विकेट में काफ़ी सारे रन्स हैं, काफ़ी सारे रन्स हमने पूरे टूर्नामेंट में देखे हैं, लेकिन एक बात ज़रूर है कि कोई भी बल्लेबाज यहाँ पर सेट नहीं माना जा सकता है। एक तो छः-छः ओवर के matches से आपको आक्रामक खेलना ही होता है और विकेट ऐसे बिहेव कर रहा है कि कभी भी गेंद नीचे रह जाती है या फिर एक आध गेंद ऐसी अचानक ऊपर उठती है कि बैट्समैन पूरी तरह से हक्के बक्के भौचक्के रह जाते हैं, यानी कि एकाग्रता बीच-बीच में भंग होती रहती है बल्लेबाजों की।
नवीन गोलंदाज गोलंदाजी मार्कवर सूरज जोशी. सूरज जोशीच्या नावावर देखील अर्धशतक आहे भिवंडी प्रीमियर लीगच्या या SEASON 2 मध्ये. म्हणजेच काय, या भिवंडी प्रीमियर लीगमध्ये वेगवेगळ्या खेळाडूंनी आपली छाप सोडले, त्यातला एक खेळाडू तुम्हाला आता बॉलिंग ट्रॅकवर पाहायला मिळतोय, सूरज जोशी.
हालांकि BALAJI GLOBUS INDUSTRIAL PARK ये जो टीम है पहले 3 दिन के खेल में हमने एक्शन में देखी थी, कहीं ना कहीं 6 दिनों का रेस्ट मिला है और उसका फायदा भी हो सकता है, उसके नुकसान भी रहते हैं कई बार। अगली गेंद left arm round the wicket, थोड़ी सी घूमी थी गेंद, ऑन साइड में खींचा है, अक्रॉस द लाइन खेला, डिप स्क्वेरिश मिड विकेट के स्थान पर एक रन लेने का अवसर अजय पाटिल वहां पर नजर आते हुए एक रन से अपना खाता खोलते हुए Arab Sheikh, all India icon player है। अरब शेख के कंधों पर भी बड़ी जिम्मेदारी रहेगी। ये दो बैटर्स बहुत महत्वपूर्ण है। हालांकि आने वाले बल्लेबाजों में धाकड़ बैट्समैन करिश मात्रे का आना बाकी है, जिन्होंने सुबह के मैच में धुआंधार BATTING की थी।
हा, करेशने आज चांगली फलंदाजी, पंचेचाळीस धावांचं योगदान एका डावामध्ये दिले आणि त्याच्यावर देखील विश्वास ठेवू शकतो CHALLENGE SPORTS संघ.
फुल लेंथ गेंद, played on, big wicket,
Big big biggest wicket आपण म्हणू शकतो, कारण बिलाल शेख या फलंदाजावर थोडीशी जबाबदारी होती आणि तो जल्लोष बघा सूरज जोशीचा खूप काही सांगून जातोय या विकेटचं महत्त्व किती होतं.
ऑन साइड में खेलना चाहते थे, पूरी लंबाई की गेंद थी ऑफ स्टंप के बाहर, पहले ही ऑफ स्टंप के बाहर निकल गए थे बिलाल। बल्ले का बहुत बड़ा अंदरूनी किनारा लगा है और दोनों पैरों के बीच में से निकली गेंद सीधे स्टंप्स पर। निराश रहे वहां पर बिलाल शेख, काफी नाखुश है अपने आप से और उनका गुस्सा भी देखने लायक। मायूस होकर पेविलियन में लौटते हुए बिलाल ने बनाए 14 रन, टीम का स्कोर है 24, 3 विकेटों के नुकसान पर।
आणि ते चौदा धावा ज्या होत्या पहिल्या तीन बॉलवर आला होता आणि त्यानंतरचे सहा बॉल हे मात्र डॉट आहे, म्हणजेच काय कुठेतरी स्ट्रगल करत देखील होता बिलाल शेख आणि आता त्याचा स्ट्रगल संपते आणि स्ट्रगल संपून तो आता पॅव्हलियनच्या दिशेने जातोय आणि त्याची जागा भरून काढण्यासाठी नवीन फलंदाज जातोय करेश म्हात्रे.
दबाव बनाया गया था उनके ऊपर, जिस तरह से उन्होंने डॉट गेंदें लगातार खेली थी और डॉट गेंदों का बहुत ज़्यादा महत्व है मनीष, मेरे ख्याल से लिमिटेड ओवर्स के क्रिकेट में एक बैट्समैन 6 ओवर के मैच में 2-3 डॉट बॉल भी खेलता है तो वो एक अलग तरीके से सोचने लगता है और दबाव में गलतियां होती है।
आणि बिलालने तर एक पूर्ण ओव्हर डॉट केलं, म्हणजेच काय त्याच्या माध्यमातून बॅक टू बॅक सहा बॉल डॉट हाताळले गेले. तर ही देखील एक अ, जमेची बाजू ठरणार आहे ती म्हणजेच अ, BALAJI GLOBAS INDUSTRIAL PARK या संघाची. धावसंख्या झालेली आहे तिसऱ्या षटकात दोन बॉल डिलिव्हर करून झाले, तीन गडी बाद चोवीस धावा CHALLENGE SPORTS.
नए बल्लेबाज नंबर 5 पर आए हैं करेश मात्रे, सुबह के मैच के हीरो। 45 रनों की गजब की पारी खेली थी उन्होंने, बहुत बड़े बड़े छक्के दागे थे उन्होंने ऑन साइड में, खासतौर पर राजू बोगा के विरुद्ध भी जबरदस्त बल्लेबाजी की थी उन्होंने।
सकाळचं सत्र वेगळं होतं, आता संध्याकाळचं सत्र आहे आणि ती सुद्धा नॉकआउट स्टेजची मॅच होती आणि ही सुद्धा नॉकआउट स्टेजची मॅच आहे, तर ती निरंतरता असली पाहिजे. सकाळी जसा खेळ झाला तसाच खेळ या संध्याकाळच्या सत्रात देखील करेशकडून झाला पाहिजे.
जी हाँ, वो टीम अलग थी, ये टीम अलग है। सूरज की, अ, जोशी बहुत अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, बहुत अच्छा ऑलराउंड प्रदर्शन BALAJI GLOBAS INDUSTRIAL PARK के कप्तान का रहा है BPL SEASON 2 में। स्कोर इस समय 24 रन, 3 विकेटों के नुकसान पर। अच्छा स्ट्रोक, गैप में खेलने की कोशिश, लेकिन डीप स्क्वायर लेग पर प्रोटेक्शन है, एक ही रन मिलेगा वहां पर करेश को।
खरं तर बॅटच्या टोला हा बॉल कनेक्ट झाला होता, त्यामुळेच आता तितकासा प्रोडक्टिव्ह ठरला नाही आहे. मिड विकेट रिजनमध्ये डीपमध्ये क्षेत्ररक्षक तैनात होता, स्ट्राईक रोटेट होते. बघा हे देखील महत्त्वाचं आहे. अजूनही तीन षटकांचा क्रिकेट बाकी आहे, त्यामुळेच, अ, सुरुवातीचे तीन फलंदाज जास्त काय करू शकले नाही आहे, पण आता मिडल ऑर्डर फलंदाजांना ती जबाबदारी स्वीकारावी लागणार आहे.
रनों की रफ्तार भी कहीं ना कहीं मांद पड़ गई है। पहली 3 गेंदों पर 14 रन आए थे, धुआंधार शुरुआत की थी बिलाल शेख ने, लेकिन उसके बाद सूरज केने ने कहीं ना कहीं वापसी की। अंतिम 3 गेंदों पर उन्होंने अपने ओवर में कोई रन खर्च नहीं किया। उसके बाद सागर भोईर का ओवर लाजवाब रहा, 9 रन देकर 2 विकेट्स। स्कोर इस समय 25 रन। मिस टाइम स्ट्रोक, एक आसान सा कैच और कोई गलती नहीं, कॉट एंड बोल्ड आउट होते हुए आइकॉन प्लेयर आरफ शेख।
पंचवीस धावा धाव फलकावर आहेत आणि अजून एक हादरा या ठिकाणी CHALLENGE SPORTS टीमला बसतोय. आणि मी म्हणालो होतो की निरंतरता असली पाहिजे, धावांची निरंतरता असली पाहिजे. या ठिकाणी विकेटची निरंतरता पाहायला मिळते. आणि मी आता म्हणू शकतो की नाणेफेक जिंकून BALAJI GLOBAS INDUSTRIAL PARK टीमने क्षेत्ररक्षण निवडलं होतं आणि त्याला न्याय देणारी गोलंदाजी या ठिकाणी प्रत्येक गोलंदाज या ठिकाणी दाखवतोय. जबरदस्त बॉलिंग या ठिकाणी Suraj Joshi, captain of BALAJI GLOBAS INDUSTRIAL PARK. दोन महत्त्वपूर्ण फलंदाज त्याने बाद केले आहेत. नवीन फलंदाज मैदानाच्या आतमध्ये इन होतोय तो म्हणजेच प्रशांत पाटील.
स्थिति कहीं ना कहीं नाजुक हो रही है इस समय CHALLENGE SPORTS की।
करिश मात्रे जोपर्यंत खेळपट्टीवर आहे तोपर्यंत मात्र कुठेतरी एक, अ, मोठ्या धावसंख्येची चाहूल लागेल नक्कीच CHALLENGE SPORTS टीमला. प्रशांत पाटील देखील एक हेवी मिडल ऑर्डर बॅट्समन आहे CHALLENGE SPORTS टीमचा आणि या दोन फलंदाजांनी आता कुठेतरी ती गरज ओळखून फलंदाजी करायला हवी.
जोरदार अपील कॉट बिहाइंड के लिए, लेकिन अंपायर की सहमति नहीं। शायद बल्लेबाज के शरीर से लगकर गेंद चली गई थी स्टंप्स के पीछे, बल्ले के काफी नजदीक से, जी हाँ, पीठ पर लगी है।
राईट डिसिजन, खूप चांगलं डिसिजन या ठिकाणी पंचांचं तुम्हाला पाहायला मिळते. पूर्णपणे मगरमिटी मजबूत केली आहे गोलंदाजांनी फलंदाजांवर हात खुले करण्याची संधी मिळत नाही या फलंदाजांना.
गेंद काफी देर हवा में और एक और आसान सा कैच। मोनिश ने इस बार कोई गलती नहीं की, एक और विकेट का पतन।
सूरज जोशीने या विक-, षटकामध्ये एकूण तीन महत्त्वपूर्ण फलंदाजांना गारद केलंय. कॅप्टन इनिंग पेश करतो. यावेळेस लॉक करायचा होता, बॉल हवेत गेला होता, क्षेत्ररक्षक डीप मधून पुढे आलाय आणि एक सहज सोपा कॅच कंप्लीट केला. आणि आता मात्र भगदाड पडलंय CHALLENGE SPORTS टीमला. पंच सत्तावीस धावा असताना आतापर्यंत गडी बाद झालेत एकूण पाच.
एक ही ओवर में तीन विकेट्स चटकाए सूरज जोशी ने। कप्तान उदाहरण देकर नेतृत्व करते हुए गजब की गेंदबाजी और CHALLENGE SPORTS की स्थिति कहीं ना कहीं अब कहा जा सकता है कि बद से बदतर हो रही है। एक अच्छे पार्टनरशिप की आवश्यकता है इस समय CHALLENGE SPORTS को। तीन ओवर का खेल समाप्त, स्कोर सत्ताईस रन पांच विकेटों के नुकसान पर और तीन ओवर का खेल पारी में बचा हुआ है। वक्त हो रहा है कमेंट्री में परिवर्तन का। माइक्रोफोन पर आ रहे हैं सिद्दीक बाबे और उनके साथ कुणाल दाते।
Thank you Ajay and thank you Manish Patil. तीन ओवर की समाप्ति के बाद इस वक्त स्कोर है सत्तावीस रन, 27।
यस, अभी पाटिल ने जो शॉट खेला था जिसको पहले चार रन दिए थे वो बाद में छः रन बने, इसलिए तीन ओवर की समाप्ति के बाद स्कोर है सत्ताईस। BPL में सुहानी शाम में मेरे साथ जुड़ चुके हैं आईपीएल की मखमली आवाज़ कुणाल दाते। कुणाल दाते देखिए, son of BHIWANDI CRICKET Suraj Joshi team के कप्तान, एक ओवर तीन रन और तीन विकेट। और यहाँ पे उन्होंने एनसीपी कप में अपने कोठे के दोनों ओवर मेडन डाले थे और चार विकेट लिए थे इस ग्राउंड पे।
काय भन्नाट बॉलिंग केली आहे. खऱ्या अर्थाने हे रेकॉर्ड सांगून जातात, त्याचं हे फेवरेट ग्राउंड आहे आणि तिथे खूप चांगलं प्रदर्शन.
सागर, ओ बढ़िया गेंद बचाया वहां पर, केवल पुश किया ऑन साइड में। आप बहुत कुछ डिपेंड रहता है कप्तान करेश मात्रे पे कि वो चैलेंज की बारी को संवारे। नए बैट्समैन सिंगल से खाता खोलते हुए त्रिमूर्ति। इस सीजन में त्रिमूर्ति ने बीसी फोर क्रिकेट में गोल्डन बाउंड्री लगाई थी। Suraj Joshi son of BHIWANDI CRICKET, ग्यारह बारह का सीजन, सात मरतबा best bowler of the tournament लगातार। सागर स्विंग एंड मिस, क्या बॉलिंग कर रहे हैं सागर। इस सीजन, इस सीजन में बीसी फोर फॉर्मेट में दो हैट्रिक कर चुके हैं सागर।
दबाव असेल आता करेशवर, ज्या पद्धतीने बॅट्समन आउट झालेत, पाच बॅटर आउट झालेले आहेत चॅलेंज स्पोर्ट्सचे. सुरुवात काय भन्नाट झाली होती, पहिल्या तीन बॉलवर सहा चार चार चौदा धावा आल्या होत्या आणि त्याच्यानंतर पूर्णपणे बॅकफुटला CHALLENGE SPORTS.
सागर इस मर्तबा एलिवेशन नहीं, खींच के मारना चाहते थे, मिड विकेट पे गेंद चली गई वाइड ऑफ लॉन्ग ऑन, लगभग काउ कॉर्नर में एक रन। बॉलिंग बहुत लाजवाब हो रही है। सागर भोईर वो गेंदबाज है जिन्होंने भारत के टेनिस इतिहास में पहली मर्तबा एलबीडब्ल्यू का हैट्रिक किया था गावदेवी कप बापगांव में, और अंपायर हमारे मैच रेफरी अजीम हमदुल्ले थे उस वक्त। और तीनों डिसीजन परफेक्ट, ना के आकिब जावेद का हैट्रिक उन्नीस सौ इक्यानवे। उछाल दिया इस मर्तबा, ये गेंद सीधी मैदान के बाहर जाती हुई छह रन।
चांगला फटका, चांगलं टायमिंग, याच फटक्यांची आवश्यकता आहे आता चॅलेंज स्पोर्ट्सला एक सन्मानजनक धावसंख्या उभारण्यासाठी. टॉस जिंकला, गोलंदाजी करण्याचा निर्णय. पहिल्या तीन बॉलवर असं वाटलं की चुकीचा निर्णय घेतला, त्यानंतर काय कमबॅक आणि आता BATTING देखील दमदार होत असताना स्लॉग हिटिंगचा उत्तम नमुना सादर केला आणि बॉलला पाठवलं थोडंसं शफलून आउटसाईड ऑफ स्टंप वरून मिड विकेट बाउंड्री लाईनच्या बाहेर षटकार.
देखिए बीसी फोर में जब भी चैलेंज खेलती है त्रिमूर्ति इसी तरह की स्थिति में कई मर्तबा अपने टीम को सहारा दिया है। यहाँ वो BPL में सहारा देते हुए स्कोर पैंतीस।
सागर भोईर हाजी समद सेठ स्टैंड की तरफ से आते हुए त्रिमूर्ति गायकर को, ओहो फ्लिक शॉट ऑफ इवनिंग, क्या शॉट है, मूड बना दिया है, 6 रन।
वाह, गरमागरम वाफाळता चहा आणि त्याच्यावर असा जर शॉट आला तर अजून काय पाहिजे. फ्लिक ऑफ द रिस्ट, पहा मनगटातली ताकद, थोडासा पुढे टाकला बॉल आणि त्याच्यानंतर मनगटातली ताकद झोकली त्रिमूर्तीच्या बॅटमधून षटकार.
2 सिक्सर लगे हैं तो BALAJI GLOBAS INDUSTRIAL PARK के खेमे में हलचल। स्कोर 41। लेकिन कुणाल, जिस तरह शाम का मुकाबला हो रहा है, मेरा अपना मानना है कि सचिन भोईर ज़रूर चाहेंगे कि 60 या उसके ऊपर 70 के करीब पहुंचा जाए।
मला हेच वाटतंय, संध्याकाळच्या सत्रामध्ये हवा विरळ होत जाते, अशा परिस्थितीमध्ये 60 धावांचं टार्गेट मजा येऊ शकते या मॅचमध्ये.
त्रिमूर्ति गायकर उड़ान भरते हुए सागर भोईर के सामने इस मर्तबा ओ हो स्लाइस, लेट कट, 4 रन, सिल्की टच जिसे क्रिकेट में कहते हैं।
काय कापलं या बॉलला, शॉर्ट बॉल होता, थोडासा आउटसाइड ऑफ स्टंप, त्याच्यानंतर गलीचा क्षेत्ररक्षक होता, त्याच्या अगदी बाजूने फक्त दिशा दिली, लेट कट सिल्की टच आणि बॉलला पाठवले थर्ड मॅन बाउंड्री लाईनच्या बाहेर. हा चौकार.
बिल्कुल सही बात तो यह है कि देखिए बाउंस को कितना अच्छा काउंट किया और बल्ले को लगभग फेंक दिया था, सिल्की टच, 4 रन, मैच पलट गया। 4 ओवर में अब 45 रन। इस ओवर में कितने रन आए साहिबा? 18 रन। क्या कहेंगे कुणाल?
होय, सर्वाधिक महागडं षटक मी म्हणेन सागरचं. भरपूर चर्चा होती सागरच्या बॉलिंगची, पहिल्या 3 बॉलवर रनच आले नव्हते सागरच्या या ओव्हरमध्ये, परंतु त्यानंतर काय आक्रमण झालं, त्याच्यानंतरच्या 3 बॉलवर 2 षटकार आणि 1 चौकार आलाय. सागर महागडा ठरला. या ओव्हरमध्ये 18 रन आले, 4 ओव्हरचा खेळ संपला, टीमची धावसंख्या 45, 5 फलंदाज बाद.
कप्तान Suraj Joshi, son of BHIWANDI CRICKET, continue. पहले ओवर में 2 रन और 3 विकेट। इनके नाम 2 रिकॉर्ड है। आरके ट्रॉफी में भी इन्होंने 2 ओवर मेडन डाल के 3 विकेट लिए थे। एनसीबी कप में इसी ग्राउंड पे 2 ओवर दोनों मेडन और 4 विकेट। समय 8 मिनट का बचा है 2 ओवर के लिए। सूरज जोशी फुल और पावरफुल, खरबूजे को देखकर तरबूजे ने भी रंग बदल दिया। बहुत जल्दी हरकत में आए थे और कहते हैं कि हरकत में बरकत है।
हो, हरकतमध्येच बरकत आहे. सोनादेवी विहान मित कुमार टेमघरच्या विरुद्ध करेश म्हात्रेने 45 रन केले होते सकाळच्या सत्रामध्ये नॉकआउट मॅचमध्ये, आणि हा देखील सामना त्यांच्यासाठी नॉकआउट स्टेजमध्येच आहे. काय फटका, फुल पॉवरफुल, क्रीजच्या आतमध्ये गेला, त्याच्यानंतर एक चांगला फटका, बॅकफुटला वेट ट्रान्सफर करत असताना मिडविकेटला षटकार.
डेप्थ ऑफ क्रीज का लाजवाब इस्तेमाल और 51 रन CHALLENGE SPORTS के पूरे होते हुए, जो डगआउट में मायूस बैठे थे फेस ऑफ भिवंडी मयूर पाटिल, अब उनके हाथों से तालियां बज रही है क्योंकि ये शो ताली और बाली सर का है। ये गेंद हवा में, फील्डर नीचे, केतन और आउट हो गए वहां पर करेश मात्रे। चौथा विकेट लेते हुए सूरज जोशी।
अग्रेशन बघा, झेल घेतल्यानंतर सर्व काही चित्र स्पष्ट आहे. हा सामना किती महत्वाचा आहे दोन्ही टीमसाठी. हा झेल पकडला केतनने, त्याने बॉल आपटला, त्यानंतर बॉलरने देखील काय सेलिब्रेट केली आहे ही विकेट. आता इथे ठसन कायम असेल या मॅचमध्ये शेवटपर्यंत.
अगेंस्ट द स्विंग खेलने की कोशिश। अ, कुणाल, एक बात तो है कि ये मैच भी बहुत ही कट टू कट जाएगा। इक्यावन रन छः विकेट, लेकिन विकेटों का डिपार्चर इस वक्त ज़्यादा नजर आ रहा है चैलेंज का।
हो, रेग्युलर इंटरव्हलमध्ये विकेट मिळतात आणि खास करून सूरजचं कौतुक व्हायला पाहिजे. आठ धावा त्याने खर्च केल्या, चार फलंदाजांना बाद केलंय. या सहा फलंदाजापैकी चार जणांची शिकार तर एकट्या सूरजने केली आहे.
अब नए बैट्समैन आउट ऑफ पीटीसी प्रतीक विषय लंबे लंबे शॉट के लिए जाने जाते हैं और समय भी चैलेंज के लिए वही है। सूरज जोशी चौथा शिकार करते हुए ऑलराउंड परफॉर्मेंस कर रहे हैं। एक मैच में सत्तर रनों की बहुत बढ़िया बारी भी खेल चुके हैं सूरज जोशी। और स्विंग एंड मिस, कटर, उंगलियां फेरी थी और ये देखिए क्या मोमेंट रहा था।
चांगला लेग कटर, चांगला लेग ब्रेक, राऊंड विकेट आल्यानंतर एक अँगल बनवत बॉल बाहेर गेला, सरळ विकेट किपरचा वेध घेतला जातोय. चांगली बॉलिंग सूरजच्या माध्यमातून. एक्कावन्न रन, सहा फलंदाज बाद. अजूनही आतापर्यंत पाहतो या डावातले नऊ बॉलचा खेळ शिल्लक.
Suraj Joshi left arm round stump जाते हुए गायकर को उछाल दिया, क्या गेंद मैदान के बाहर, यस, मस्तक पे दस्तक मोनिस के, छह रन।
प्युअर टायमिंग इथे पाहायला मिळालं. आपण पाहतोय, अ, फटका चांगला सजवला, फक्त टाइम केला, फुल टॉस होता आणि त्याला माहीत होतं ज्या पद्धतीने टायमिंग झालंय बाउंड्री लाईन क्लिअर करेल, परंतु अगदी जवळ पडला बाउंड्री लाईनच्या हा बॉल आणि हा येतोय चांगला षटकार त्रिमूर्तीच्या बॅटमधून.
त्रिमूर्ति ऑन फायर नाउ. कितने पे बल्लेबाजी कर रहे हैं? सत्रह रन, तीन सिक्सर लगा चुके हैं तो सत्रह कहां से होंगे? तेईस पे। इस मर्तबा ड्राइव लगाया बहुत खूबसूरत अंदाज से, डीप कवर में प्रेशर बिल्डअप होता हुआ दो रन बने। दर्शन गेंद को उठा नहीं पाए। इन दो रन से स्कोर चैलेंज का उनसठ रन। अब चैलेंज का स्कोर चैलेंजिंग होता हुआ
पंचवीस धावांची खेळी त्रिमूर्तीची, त्याच्यामध्ये सात बॉल त्याने फेस केलेले आहेत. हे पंचवीस रन खूप महत्वाचे आहेत या स्टेजला.
ओ अच्छी गेंद, फिर से कटर। पांच ओवर की समाप्ति, रन बने उनसठ, छह विकेटें गिरी है और दो अच्छे बैट्समैन अभी भी मौजूद हैं क्योंकि पीटीसी के बहुत ही ह्यूज हिटर हैं प्रतीक विषय और कुणाल। सबसे बड़ी बात है कि इस सीज़न में बीसी फोर सिटी क्रिकेट में जो सात अर्धशतक लगे हैं उसमें उन्होंने भी लगाए। कहाँ देखते हैं आप स्कोर को आखिरी ओवर में?
पाच ओव्हरचा खेळ संपलाय. चला वेळ कमी आहे, लक्षात घ्या, तीनच मिनिटं आहेत तुमच्याकडे शेवटचं षटक टाकण्यासाठी, कारण बरोबर पाच वाजता हा सामना सुरू झाला होता. पाच वाजून सव्वीस मिनिटं झालेले आहेत. तीन ते चार मिनिटाचा वेळ आहे तुमच्याकडे, लवकरात लवकर हे षटक पूर्ण करा. पाच ओव्हर नंतर एकोणसाठ धावा, सहा फलंदाज बाद झालेले आहेत. आणि तुम्ही विचारलं की शेवटच्या ओव्हरमध्ये कितपत पाहताय तुम्ही, अ, स्कोर चॅलेंज स्पोर्ट्सचा. मला असं वाटतं कमीत कमी दहा रन करण्याचा प्रयत्न तिथून व्हायला हवा, कारण दुसऱ्या डावामध्ये केतन खेळणार आहे ज्याने एकशे एकतीस रन केलेले आहेत या स्पर्धेमध्ये. आणि, अ, त्या दृष्टिकोनातून एक चांगलं टार्गेट सेट करणं गरजेचं आहे. दहा ते बारा रन करायला हरकत नाहीये लास्ट ओव्हरमध्ये.
यह से भी तो नहीं भूलना चाहिए कि आराफ शेख भी गेंदबाजी में बहुत चल रहे हैं। चैलेंज के पास भी एक अच्छा तोपखाना है, लेकिन बात इस ओवर की, डेथ ओवर में केतन मात्रे स्वयं आए, आइकॉन इंडिया और वकलन का कोहिनूर। सर इस खिलाड़ी ने मैन ऑफ द सीरीज बहुत जीते हैं ना, अठारह बाइक। ओ क्या तेज गेंद थी, बैट्समैन का बल्ला घूमने से पहले चली गई।
हो अगदी बरोबर तुम्ही उल्लेख केला केतनच्या बाबतीत अठरा बाईक चार फोर व्हीलर यांनी जिंकलेले आहेत आणि या हंगामामध्ये एक रेनॉल्टची ट्रिबर कार त्याने जिंकली खाडी चषकामध्ये, नॅशनल ब्लास्ट चॅम्पियनशिपमध्ये गोव्यामध्ये गेला, तिथे देखील त्याने बाईक जिंकली एप्रिलला.
केतन इस मरतबा पंच किया गेंद को, खाली क्षेत्र है, गेंद डीप कवर बाउंड्री के बाहर जाती हुई, चार run, short wide and punished. जगह दे बैठे थे हाथ खोलने के लिए केतन मात्रे।
हो चांगला फटका होता, बॅकफुटला जात असताना फोर्स केलाय आणि इथे पंच केला कव्हर्स बाउंड्री लाईनच्या दिशेने हा चौकार येतोय. सूरजने देखील या स्पर्धेमध्ये दहा विकेट्स कंप्लीट केलेले आहेत, परंतु इथे केतनचा चांगला समाचार.
दस का दम बहुत नजर आ रहा है। केतन उछाल दिया है, ये जाएंगी साजन के घर। हाई एंड सम, छह रन।
प्रतीक विषय काय फटका आहे, विषयच्या बॅटमधून वीस रन देता आले असते तर बरं झालं असतं क्रिकेटमध्ये, परंतु रन मिळतील सहाच. हा उत्तुंग षटकार.
बिल्कुल क्या दूर दे मारा है।
ये देखिए, मुझे नहीं लगता कि ये गेंद वापस आएंगी। ये देखिए बहुत दूर, और राउंड स्टंप जब कोन के अगेंस्ट आप in front of the wicket खेलते हैं तो ये बात साबित करती है कि आपका कॉन्फिडेंस लेवल कितना अच्छा है और आपने शॉट को टाइम कितना अच्छा किया है।
एकोणसत्तर रन झाले, 69, लॉस ऑफ 6 विकेट.
सिर्फ दो मिनट बचे हैं, बची भी तीन गेंदों के लिए। इस मरतबा लेट रिबेट रहा था, बल्ला देर से आया था, बीट किया ऑफ स्टंप के बाहर।
चांगला बॉल होता, चांगला आउटस्विंगरचा वापर इथे केला गोलंदाज केतनने. चांगलं कमबॅक. षटकारानंतर इथे एक डॉट बॉल येतोय. याच्या अगोदर एक षटकार आला, त्याच्या अगोदर चौकार आला. तो या स्पर्धेतला 400वा चौकार होता. साहेबा मोमीन यांची ही माहिती आली आहे.
क्या बात है, क्लासिक क्रिकेट भी बहुत खेला गया है। ओ बहुत बढ़िया गेंद, एज एंड आउट। रफ्तार बहुत तेज निकाल रहे हैं। ये देखिए बल्ले का सिरा छूकर विकेट कीपर के पास। नए बैट्समैन को तुरंत ही भेजना है प्लीज, और अंपायर साहब को वहीं रुकना है और मैच की तुरंत ही शुरुआत करना है। अगर ये गेंद एक मिनट में हो गई तो परफेक्ट तीस मिनट में अपना बॉलिंग का कोटा पूरा कर रही है BALAJI GLOBAS INDUSTRIAL PARK। Jitu Manerkar और विराज चोरगे आंखों में सुरमा डाल के देख रहे हैं। ओ ये चले दूर दूसरे मोहल्ले में वाइड। एक रन से सत्तर, जो हमने टोटल कहा था वही बना है। अब देखना है कि दूसरी बारी में क्या होता है।
हो, हो, 70 रन झाले, शेवटचा बॉल अजूनही शिल्लक आहे.
ड्राइव किया गेंद को लॉन्ग ऑफ पे, खिलाड़ी है, एक रन बना, दूसरे के लिए निकल पड़े, रन के लिए हिरन गायकर। तो कुल मिलाकर बहत्तर रन, तिहत्तर की चुनौती, तुरंत ही फील्डिंग सजाना है, अंपायर को वहीं रुकना है और तिहत्तर रनों की चुनौती के लिए, चुनौती भरी कमेंट्री के लिए इस वक्त अजय घरत और मनीष पाटिल। लेकिन दोस्तों कल ऑनलाइन पे हमारे साथ जुड़िएगा यूट्यूबर टेलीविजन सेट पर, क्योंकि कल कौन बनेगा BPL सेकंड का विजेता, who will be the winner of BPL two. तो खेल की जब शुरुआत होंगी तो आपके साथ महाराष्ट्र के सदाबहार कमेंटेटर अजय घरत और मनीष पाटिल। वो चुप रहे तो मेरे दिल के दाग जलते हैं, जो बात कर ले तो बुझते चिराग जलते हैं।
समारोप खूप चांगला केला आहे दिवसाचा सिद्दीक सरांनी. खूप चांगली शायरी त्यांनी वापरली या ठिकाणी. उद्याचा दिवस महत्त्वाचा आहे कारण अ, दहा दिवसापासून जे संघ या ठिकाणी स्ट्रगल करत आहेत एक अ, ओळख अ, कमवण्यासाठी ती ओळख अ, मिळेल अ, कुठल्या तरी एका संघाला. अठरा संघांपैकी एकच संघ जिंकणार आहे. तुर्तास या सामन्याच्या दिशेने वळूया. पहिल्या डावामध्ये CHALLENGE SPORTS टीमने धावा बनवलेल्या आहेत एकूण बहात्तर धावा आणि त्र्याहत्तर धावांचं लक्ष ठेवलंय BALAJI GLOBUS INDUSTRIAL PARK या टीमकडे. चला जास्त वेळ घेऊ नका कारण संध्याकाळचं सत्र हळूहळू सूर्य देखील अस्ताला जातोय. एक फेअर क्रिकेट झालं पाहिजे, त्यामुळे दोन्ही संघांना विनंती करतोय पु- दुसरा डाव लगेच सुरू करायचा आहे. माझ्यासोबत कॉमेंट्री बॉक्समध्ये जॉईन करतील अजयजी घरत, एक सदाबहार आवाज महाराष्ट्राचा. अजयजी, या डावाबद्दल काय सांगाल? कारण अ, एक चांगली बॅटल राहिलेली आहे. सुरुवातीला वाटलं होतं की कुठेतरी एक लो स्कोरिंग सामना होईल, चाळीस ते पन्नास धावा धावफलकावर असतील, पण त्यानंतर मात्र मिडल ऑर्डर BATTING ने चांगली फलंदाजी केली आणि एक चांगल्या पोझिशनमध्ये नेऊन पोडलो पोहोचवले CHALLENGE SPORTS टीमला.
मनीष, मैं समझता हूँ कि बहुत बेहतरीन वापसी की है CHALLENGE SPORTS ने। एक तो शाम का मुकाबला है, धीरे धीरे देखिए अब मैदान के साए गहराते हुए जा रहे हैं, जो स्टैंड्स के साए हैं वो मैदान में गहरा रहे हैं, रोशनी थोड़ी कम होती जा रही है। 27 पर 5 विकेट गिरे थे पहले 3 ओवर के खेल में CHALLENGE SPORTS के, लेकिन आखिर के 3 ओवर्स में 45 रन बल्लेबाजों ने बनाए और केवल 2 ही खिलाड़ी आउट हुए। बहुत ही बेहतरीन वापसी की है CHALLENGE SPORTS ने और एक अच्छा मौका मैं समझता हूँ CHALLENGE SPORTS के पास रहेगा। हालांकि BALAJI GLOBUS INDUSTRIAL PARK के बल्लेबाज भी बहुत बढ़िया फॉर्म में है, खासतौर पर टॉप ऑर्डर उनका काफ़ी हैवी है, सूरज केने और उनके साथ केतन म्हात्रे।
आणि नक्कीच तुम्ही एक चांगला उल्लेख केला होता की केतन म्हात्रे पहिल्या तीन दिवसांमध्ये खेळले होते, त्यानंतर एक मोठा गॅप त्यांना मिळाला आहे BALAJI GLOBUS INDUSTRIAL PARK या टीमला आणि त्या गॅप नंतर पुन्हा एकदा मोठ्या व्यत्ययानंतर ते आता मैदानाच्या दिशेने येत आहेत. तर एक जरा जमेची बाजू देखील ठरू शकेल कारण रिलॅक्स झालेत, पण मात्र मैदानापासून लांब राहिलेत ही कुठेतरी एक कमकुवत बाजू देखील ठरू शकेल बालाजी इन-, अ, इंडस्ट्रियल पार्क संघासाठी.
कुछ कहा नहीं जा सकता है, इसके फ़ायदे भी होते हैं, इसके नुकसान भी होते हैं, लेकिन बालाजी के जो समर्थक है वो चाहेंगे कि इसका फ़ायदा हो। फ्रेश है बल्लेबाज तो उसका फ़ायदा मिल सकता है। पहला ओवर लेकर अरब शेख तैयार होते हुए सूरज केने स्ट्राइक लेने की तैयारी में, केतन म्हात्रे नॉन स्ट्राइकर्स एंड पर।
एक भिवंडीचा सुपरस्टार एका बाजूला आहे कल्याण डोंबिवलीचा सुपरस्टार. दोन अ, आक्रमक फलंदाज तुम्हाला आता खेळपट्टीवर अ, धावांचा पाठलाग करताना पाहायला मिळतील आणि त्याच्या दोघांसमोर टार्गेट आहेत अस्तित्वाची लढाई लढण्यासाठी गोलंदाजी मार्कवर येतोय CHALLENGE SPORTS टीमकडून अरब शेख, बदलापूरचा आहे एक उभरता सितारा. पहिला बॉल फेकण्यासाठी सज्ज होतोय ओव्हर द विकेट. यावेळेस बॉटम एंडचा वापर फ्लिक करण्याचा अंदाज तुम्हाला पाहायला मिळाला. स्क्वेअर लेग रिजनमध्ये क्षेत्ररक्षक तैनात आहे. इनफिल्डच्या आतमध्ये एका धावेने धावफलकाची सुरुवात. त्र्याहत्तरचा पाठलाग, त्यातल्या त्यात धावफलकावर ही एक धाव.
मैं ये देखना चाहूँगा कि इस मैच में किस लेन पर गेंदबाजी करते हैं अरब शेख। पहली गेंद तो फुल लेंथ रखी उन्होंने और थोड़ी पैरों की तरफ रही थी। सिंगल से अपना खाता खोला, टीम का खाता खोला है सूरज केने ने।
पाच क्षेत्ररक्षक ऑफसाईडला तैनात केले गेले, चार क्षेत्ररक्षक इनफिल्डच्या आतमध्ये, एक क्षेत्ररक्षक आता एक्स्ट्रा कव्हरवरून लॉंग ऑफपर्यंत घेऊन, अ, आलेला आहे. ऑन साईडला चार क्षेत्ररक्षकांचं जाळं विणलं गेलं. पाहूया या जाळ्याला कशा पद्धतीने भेदतोय बॅटर केतन म्हात्रे. बॅकफुटला जाऊन कट करायचा होता, टप्पा पडल्यानंतर बॉल थोडासा राईज होतोय. चांगल्या दर्जाची गोलंदाजी अरबची या षटकामध्ये पाहायला मिळते आतापर्यंत.
ज़्यादा जगह नहीं थी और उससे भी इम्पोर्टेंट बात यह है कि गेंद उस लेन पर नहीं थी जहां पर कट शॉट आसानी से खेला जाए। थोड़ी आगे रखी हुई गेंद थी और बाहर की तरफ निकली थी, लेग कटर का इस्तेमाल किया गया था, उछाल अच्छा मिला था जिसमें बीट हुए बैटर केतन म्हात्रे। 130 रन उनके खाते में है अभी तक इस टूर्नामेंट में। इस मैच से पहले सूरज के खाते में भी 100 से अधिक रन है, 103।
यावेळेस मात्र फोर्स केलंय लॉंग ऑन रिजनमध्ये, क्षेत्ररक्षक नाहीये, वन बाउन्स घेऊन बॉल जाते सीमारेषा पार आणि या चौकाराच्या सहाय्याने धावफलक मात्र कुठेतरी एक वेगळ्या दिशेने मोठ्या संख्येने पुढे जातोय आणि पोहोचतोय तो म्हणजेच पाचव्या आकड्यावर.
तीन गेंदें देखी हमने, तीनों भी अलग अलग लेन पर रखी हुई गेंदें। ये गेंद थोड़ी शॉर्ट रही थी, आड़े बैट से सामने प्रहार किया और ये भी एक मन पसंदीदा स्ट्रोक है कहीं ना कहीं केतन म्हात्रे का। इस तरह के स्ट्रोक्स काफ़ी खेले उन्होंने, forcing strokes off side on side में दोनों तरफ खेलते हैं।
जागा दिली होती, जागेचा खूप चांगला वापर. यावेळेस पुन्हा एकदा फोर्स केलाय, तितकासा मिसटाईम होता पण त्या ठिकाणी क्षेत्ररक्षक नाहीये. पुन्हा एकदा रिपीट होतोय, पहिला चौका त्याच दिशेने दुसरा चौका. चार धावांची वाढ, धावसंख्या जाते नऊ वर.
CHALLENGE SPORTS और BALAJI GLOBAS INDUSTRIAL PARK के बीच में ये सुपर एट का अंतिम मैच है और दोनों भी टीमों को BHIWANDI CRICKET के माजिद खरबे इन्होंने हार्दिक शुभकामनाएं भेजी है।
शुभेच्छा कामी तर येतीलच, पण मात्र मैदानाच्या आतमध्ये मेहनत सुद्धा करावी लागणार आहे. नशिबाची साथ मिळतेच, पण आता मेहनतच दोन्ही संघातल्या खेळाडूंना करावी लागणार आहे. चार बॉलचा खेळ झालाय, बत्तीस बॉलमध्ये अजूनही चौसष्ट धावांची गरज आहे विजयासाठी BALAJI GLOBAS INDUSTRIAL PARK टीमला. यावेळेस बॉलला पुढे ठेवलं होतं, क्रॉस बॅटेड स्ट्रोक एक्झिक्यूट केला मिड विकेट रिजनमध्ये. डीपमध्ये क्षेत्ररक्षक थोडासा फंबल झालाय, पण मात्र कुठलीच घाई गडबड नाहीये. एकाच धावेवर समाधान व्यक्त केले जाते, एका धावेची वाढ आणि एका धावेच्या वाढीने धावसंख्या जाते दहावर.
अच्छी शुरुआत की है केतन म्हात्रे ने, पहले ओवर में दो चौके जड़े हैं। पावर प्ले का खेल बहुत महत्वपूर्ण है, पावर प्ले के बाद और थोड़ा मुश्किल हो सकता है बल्लेबाजी करना, लेकिन ये दो ऐसे बल्लेबाज हैं क्रीज पर जो शायद किसी भी परिस्थिति के मोहताज नहीं है उनकी बल्लेबाजी।
दोघांच्या विकेट्स महत्त्वाच्या आहेत. सूरज केणे देखील थांबून खेळायचं आहे आणि केतन म्हात्रे, कारण, अ, एक महत्त्वपूर्ण सामना आहे, नॉकआउट स्टेज आहे. जागा बनवली, पॉईंटच्या डोक्यावरून बॉल बाहेर केलंय, स्लॅश केलं जातंय बॉलला, सीमारेषा बाहेर जातोय बॉल, मिळतोय चौकार, चार धावा.
शॉर्ट पिच गेंदबाजी में गेंदबाज खुद ही फंसते हुए नजर आ रहे हैं। ये दूसरी मर्तबा हमने देखा है जब उन्होंने पीछे गेंद रखी है तो उसका फायदा उठाया है बैटर्स ने। बहुत बढ़िया स्ट्रोक, वेट किया, जगह बनाई और जोरदार तरीके से स्लैश किया है। नीचे रखने की बिल्कुल भी कोशिश नहीं की क्योंकि पावर प्ले चल रहा है, square of the wicket off side में बाउंड्री पर कोई खिलाड़ी नहीं है, उसका फायदा उठाते हुए सूरज केने।
चौदा धावा पहिल्या षटकाच्या समाप्तीनंतर एक चांगल्या धावगतीने खेळतोय तो म्हणजेच BALAJI GLOBAS INDUSTRIAL PARK हा संघ. चला विनंती करतोय जवळ येऊ नका, कारण आता हळूहळू संध्याकाळचं सत्र आहे, अंधाराचं सावट आहे, त्यामुळे एक फेअर गेम प्ले झाला पाहिजे. भिवंडी प्रीमियर लीग गेल्या दहा दिवसापासून चांगलं क्रिकेट प्रेक्षकांपर्यंत पोहोचवते आणि हा सामना देखील एक चांगल्या पद्धतीने प्रेक्षकांपर्यंत पोहोचला पाहिजे.
जिस तरह की शुरुआत हुई थी CHALLENGE SPORTS की, उसी तरह की शुरुआत है। उन्होंने भी पहले ओवर में चौदह रन बनाए थे, कोई विकेट नहीं गिरा था। और BALAJI GLOBAS INDUSTRIAL PARK ने भी जवाब में चौदह रन पहले ओवर में बना लिए हैं, उनका भी कोई विकेट नहीं गिरा है। लक्ष्य है तिहत्तर रनों का। यहाँ से अब पाँच ओवर का खेल बचा हुआ है, उनसठ रनों की ज़रूरत।
एकोणसाठ धावांची गरज आहे. तीस बॉलचा खेळ शिल्लक आहे. बाराच्या धावगतीने खेळायचा. आतापर्यंत चांगला खेळ BALAJI GLOBAS संघाच्या दोन्ही फलंदाजांनी दाखवलाय. केतन खेळतोय नऊ धावांवर आणि त्याला खूप चांगली साथ देतोय सूरज केणी पाच धावांवर खेळतोय. नवीन गोलंदाज गोलंदाजी मार्कवर हाजी समज स्टॅट एंडकडून येतोय तर म्हणजेच धीरज धुमाळे याने देखील एक चांगली दर्जेदार गोलंदाजी दाखवली आहे पूर्ण भिवंडी प्रीमियर लीगमध्ये आणि पुन्हा एकदा विकेटचा शोध घेण्यासाठी त्याला मात्र आमंत्रित केले जाते गोलंदाजी करण्यासाठी. पंचांच्या डावीकडून तो स्टार्ट घेतोय. स्ट्राईकवर बॅटर असेल केतन म्हात्रे. चांगल्या फॉर्ममध्ये या भिवंडी प्रीमियर लीगमध्ये केतन राहिलाय. बोटांची जादू, जबरदस्त फिंगर रोल केले होते, बॉलला हलकसं टर्न दिलंय आणि पिचिंग देखील तितकीच प्रॉपर आहे. बॉल पडल्यानंतर थोडासा टॉस होतोय. दर्जेदार सुरुवात या दुसऱ्या षटकाची तुम्हाला पाहायला मिळते धीरजकडून.
बहुत बढ़िया गेंद के साथ शुरुआत की है। आगे रखी हुई गेंद थी, थोड़ी सी अंदर की तरफ भी आई और फिर उछाल भी उसमें काफ़ी अच्छा देखने को मिला था। जिस तरह से विकेट कीपर ने थोड़ा ऊपर कलेक्ट किया था गेंद को, अच्छी रफ्तार के साथ बॉलिंग करते हैं धीरज।
फुलर लेनचा बॉल आता ड्राईव्ह केलं जाते. मिडोला क्षेत्ररक्षक नाहीये. लॉंग ऑन मधून क्षेत्ररक्षक येईपर्यंत कलेक्ट करेपर्यंत एक धाव तर पूर्ण होते. स्ट्राईक रोटेट होते. स्ट्राईकवर आता सूरज करणे असेल. एका धावेची वाढ धावसंख्या जाऊन पोहोचते बिनबाद पंधरा.
शुरुआती matches में हमने देखा मनीष कि CHALLENGE SPORTS ने कहीं ना कहीं धीरज को पावर प्ले में गेंदबाजी नहीं दी थी, लेकिन जब से उनको पावर प्ले में गेंदबाजी दी गई टीम का प्रदर्शन और भी अच्छा होने लगा और पावर प्ले में अच्छी गेंदबाजी रही है धीरज की। डेथ ओवर्स में भी जब गेंदबाजी उनको दी जाती है तो वहाँ पर भी अच्छा काम करते हैं अपनी टीम के लिए।
Choose wisely and get your best from your team. हाच कॅप्टनचा निर्णय योग्य ठरवतोय धीरज. यावेळेस आडव्या बाटेने बॉलला खेळलाय. मिड विकेट मध्ये क्षेत्ररक्षक त्या ठिकाणी आहे. त्याच्या डोक्यावरून बॉल फ्लाय होतोय, सीमारेषेच्या बाहेर पोहोचतोय. सहा धावांसाठी षटकार येतोय.
अद्भुत शॉट खेला है वहां पर सूरज ने, फ्रंट फुट को बाहर निकालते हुए ये स्वीप लगाया उन्होंने, बहुत दूर से खींचा है गेंद को, कमाल का स्ट्रोक लपेटा है।
खूप
हालांकि रिस्की स्ट्रोक था, फील्डर की कोशिश बढ़िया थी, लेकिन गेंद फील्डर के सिर के ऊपर से छह रन।
खूप रिस्की हा स्ट्रोक होता खरं तर पाहायला गेला तर बघण्यासाठी तो सोपा वाटतोय, पण तितकंच चांगलं एक्झिक्युशन राहिलंय. Incredible stroke by Suraj Keni.
ज़्यादातर इस तरह के स्ट्रोक्स मतीन को खेलते हुए हमने देखा है, फ्रंट फुट को आगे खींचते हुए स्वीप करना, ऑफ स्टंप के काफ़ी बाहर की गेंदों को ऑन साइड में खेलना।
एकवीस धावा धावफलकावर असतील. धीरज जागा बनवली, बॉलला चॉप केलं जात आहे. पॉईंट रिजनमध्ये क्षेत्ररक्षक त्या ठिकाणी आहे, एक धाव तर मिळणारच आहे. आणि हे देखील महत्त्वाचं आहे, या अगोदरच्या बॉलवर मोठा फटका आल्यानंतर पुढच्या बॉलवर स्ट्राईक रोटेशन पॉलिसी या ठिकाणी यूज केली जाते. सगळं काही ऑल इज वेल होते BALAJI GLOBAS संघासाठी.
सही मायनों में हम देखें तो विकेट को बचाया है वहां पर सूरज केने ने। स्टंप्स की तरफ आती हुई ये तेज यॉर्कर थी। अच्छी गेंद, अच्छी वापसी, सिक्सर लगने के बाद धीरज दुमाले द्वारा स्कोर अब 22 रन बिना किसी नुकसान के।
यावेळेस straight down the ground, ball goes beyond long off boundary line for maximum 6 runs.
Stand and deliver, जगह मिली थी हाथ खोलने के लिए, ओवर पिच गेंद थी ऑफ स्टंप के काफी बाहर और ये देखिए किस तरह से खड़े खड़े लॉफ्ट किया है, बल्ले के बीचों बीच लेकर खेला है सीधे बल्ले से लॉन्ग ऑफ सीमा रेखा के बाहर। केतन म्हात्रे का ये शानदार छक्का।
धावसंख्या झाली ती म्हणजेच 28 धावा, 28 रन्स ऑन बोर्ड. खरं तर उद्वेशाच्या बाहेरचा बॉल होता तरी देखील खूप नजाकतने हा स्ट्रोक एक्झिक्यूट केलाय तो म्हणजेच केतन म्हात्रे. यावेळेस पुन्हा एकदा एलिव्हेट केलाय बॉलला, लॉंग ऑन क्षेत्ररक्षक पाहतोय, जजमेंट घेतोय आणि हा महत्त्वपूर्ण झेल टिपतोय. फलंदाज बाद, विकेट डाऊन.
बहुत अच्छा कैच प्रतीक विषय द्वारा और कहीं ना कहीं ऐसे लगता है कि केतन ने थोड़ी जल्दबाजी की। इस ओवर में भी 14 रन आ चुके थे, ओवर की अंतिम गेंद थी, फिर से प्रहार किया उन्होंने। इस बार वाइडिश लॉन्ग ऑन के ऊपर से खेलने का प्रयास था, ऊंचाई ज्यादा थी और उसी में फंस गए। अच्छा कैच लिया प्रतीक विषय ने, बहुत ही महत्वपूर्ण सफलता अपनी टीम को दिलाते हुए धीरज दुमाले। केतन म्हात्रे पेविलियन का रास्ता नापते हुए उन्होंने बनाए 16 रन, टीम का स्कोर है 28 रन एक विकेट के नुकसान पर।
25 बॉलमध्ये 45 धावांची गरज आहे. प्रतीक विषयने विशेष कामगिरी केली. दोन षटकांचा खेळ परिपूर्ण झालाय. दोन षटकांच्या समाप्तीनंतर 28 धावा धावफलकावर असणार आहे. आणि आता मिक्स क्रिकेट आहे, असं नाही आहे की कुठला संघ वरचढ ठरतो. कागदोपत्री दोन्ही संघ स्टेबल पोझिशनमध्ये. चला प्लीज नो टीम मीटिंग, कारण यानंतर 15 मिनिटाचा खेळ अवधी शिल्लक आहे आणि 15 मिनिटांमध्ये तुम्हाला 24 बॉल्स फेकायचे आहेत.
जरूरी रन रेट थोड़ा सा कम हो गया है, पावर प्ले का अच्छा खासा लाभ उठाया गया है दोनों भी सलामी बैटर्स द्वारा। केतन 16 रन बनाने के बाद आउट हुए हैं। 4 ओवर्स में अब 45 रनों की आवश्यकता, यानी कि 11.25 रन प्रति ओवर के हिसाब से रन्स बनाने की चुनौती है। हालांकि ये देखने में थोड़ा आसान लगता है इस टूर्नामेंट के पीछे के सब matches हम यदि उठाकर देखते हैं तो, लेकिन शाम का मुकाबला है, उसको देखते हुए उतना भी आसान नहीं है और बड़ा मैच है, मैच दोनों तरफ है अभी भी।
चला स्टार्ट करा प्लीज, विनंती करतो CHALLENGE SPORTS जास्त वेळ घेऊ नका, फेअर गेम करा, कारण महत्त्वाचं आहे मित्रांनो भिवंडी प्रीमियर लीग ही अ, प्रतिष्ठेची स्पर्धा आणि या प्रतिष्ठेच्या स्पर्धेमध्ये मात्र तुमचं देखील महत्त्वपूर्ण योगदान मिळणं गरजेचं आहे. नवीन बॉलर बॉलिंग ट्रॅकवर येतोय अरब. कमेंट्री बॉक्स एंडकडून स्ट्राईकवर बॅटर असेल captain of BALAJI GLOBAS Suraj Joshi. Non स्ट्राईकला सूरज केणी. दोन सूरज खेळपट्टीवर.
यावेळेस हलक्या हाताने बॉलला स्टिअर केलं जाते. बॅकवर्ड पॉईंट रिजनमधून क्षेत्ररक्षक पुढे येतो. एक धाव तर मिळते. सूरजचा कॉल होता, दुसरी धाव पूर्ण घेईल का? पण सूरज केणेने थांबवलंय. फक्त एकच धाव मिळणार आणि एका धावेची वाढ धावसंख्या एका धावेने पुढे जाते आणि पोचते ती म्हणजेच एकोणतीस या आकड्यावर.
BALAJI GLOBAS INDUSTRIAL PARK का ये कुल मिलाकर छठा मैच है BPL SEASON 2 में और उसमें केवल दूसरी मर्तबा बल्लेबाजी के लिए आए हैं कप्तान सूरज जोशी। जब पहली बार आए थे तो 70 रनों की गजब की पारी खेली थी।
आज किती? <laughs> काल त्या दिवशी सत्तर होत्या, पण आजच्या दिवसामध्ये देखील, अ, महत्त्वपूर्ण, असं जरुरी नाही की पन्नास किंवा सत्तर किंवा चाळीस, संघासाठी जी महत्त्वपूर्ण खेळी करायची गरज आहे ती गरज पूर्ण केली पाहिजे या ठिकाणी सूरज जोशीने. अरफ ओव्हर द विकेटनं खेळण्यासाठी जागा बनवली, बॉलला टॅप केलं जाते. खूप चांगलं क्षेत्ररक्षण पॉईंट रिजनमध्ये तुम्हाला पाहायला मिळते. त्याकडे प्रशांत आहे, एक धाव मिळते, स्ट्राईक रोटेट, एका धावेची वाढ, एका धावेच्या वाढीनं धावसंख्या जाते ते म्हणजे तीस वर.
बहुत बढ़िया फील्डिंग वहां पर, पूर्वानुमान जबरदस्त था, चुस्त और चौकन्ने नजर आए प्रशांत पाटिल, बहुत फुर्तीले खिलाड़ी है, अच्छा योगदान देते हुए अपनी टीम के लिए। 30 रन बने हैं और यहाँ से 43 रनों की जरूरत।
राऊंड विकेट, गती परिवर्तन केलं होतं, व्यवस्थित चेक करताना आणि फलंदाजाला पुल करण्याचा प्रयास जरूर झालाय. बॉल, अ, मिड विकेट रिजनमध्ये जातोय, डीप मधून क्षेत्ररक्षक पुढे येतोय. सचिन बॉल स्टॉप करून फेक करतोय, तोपर्यंत एका धावेची वाढ.
स्ट्रोक्स को टाइम करना थोड़ा सा अब ऐसे लगता है कि मुश्किल हो रहा है, जिस तरह से ये तो स्ट्रोक थोड़ा सा मिस टाइम देखने को मिला था सूरज जोशी द्वारा, और उसी वजह से कहीं ना कहीं जल्द से जल्द ज़्यादा से ज़्यादा रन्स बनाएंगे तो फिर आखिर के जो 2 ओवर्स रहेंगे उसमें कम दबाव रहेगा, नहीं तो फिर मुश्किल हो सकता है।
एक्झॅक्टली या तिसऱ्या आणि चौथ्या षटकामध्ये मात्र धावा समान कालांतराने आल्या पाहिजे, नाहीतर मग दबाव नक्कीच वाढवला जाऊ शकेल. संध्याकाळी सत्रामध्ये बॉल हवेमध्ये ट्रॅव्हल होत नाही हे तुम्हा आम्हा सर्वांना ठाऊक आहे. पण आता मात्र क्रिकेट आहे मित्रांनो, क्रिकेटमध्ये तुमचा खेळ, तुमची ओळख वाढत असतो. हलका स्टेप आउट झाले होते, पदल आली, त्याचा वापर त्या ठिकाणी केला गेला. एक्स्ट्रा कव्हर बाउंड्री लाईनच्या दिशेने बॉल एक्झिक्यूट केला. दोन धावांचा कॉल आहे, खूप वेगाने या दोन धावा कंप्लीट केल्या. नाईस रनिंग मिड विकेट.
गेंदबाज कहीं ना कहीं निराश रहेंगे इस समय अपने फील्डर से, क्योंकि यहाँ पर एक ही रन बनना चाहिए था, लेकिन सिंगल को डबल में कन्वर्ट किया है। बहुत बढ़िया तालमेल दोनों सूरज के बीच में, सूरज जोशी और सूरज केने इस समय क्रीज पर है BALAJI GLOBAS INDUSTRIAL PARK के लिए। स्कोर 33 रन, यहाँ से और 40 रनों की आवश्यकता है, जबकि गेंदे शेष है 20, 20 गेंदे 40 रन।
वीस बॉल्स चाळीस धावांची गरज, म्हणजेच का एका बॉलमध्ये दोन धावांची गरज. जर आपण अ, अजून अ, सोपं केलं समीकरण तर पाहूया कशा पद्धतीने पाठलाग केला जातो धावांचा.
अच्छा ओवर घट रहा है अभी तक, तो देखना है कि फिनिश किस तरह से कर पाते हैं अरब शेख।
अरब यावेळेस खूप चांगल्या पद्धतीने एलिव्हेट केलाय बॉलला, लॉंग ऑफ सीमारेषेच्या पलीकडे ताकदीचा नजराणा, बॉल सीमारेषा पार, षटकार.
क्या कमाल का स्ट्रोक खेला है, जगह बनाई, थोड़ा सा इनसाइड आउट हेलीकॉप्टर उड़ाया और डीप एक्स्ट्रा कवर के ऊपर से लॉन्च कर दिया गेंद को सीधे डग आउट के ऊपर छह रनों के लिए।
हा षटकार महत्त्वाचा होता. जसं आपण उल्लेख करत होतो की या तिसऱ्या आणि चौथ्या षटकामध्ये धावांचा पाऊस पडला पाहिजे आणि कुठेतरी आता त्याची सुरुवात करतोय सूरज करणे. कुठेतरी आउट ऑफ फॉर्म होता या हंगामाच्या सुरुवातीला, पण खूप चांगल्या पद्धतीने बाउन्स बॅक करतोय सूरज करणे या भिवंडी प्रीमियर लीगमध्ये.
जी हाँ, इस टूर्नामेंट से पहले ज़रूर थोड़े आउट ऑफ फॉर्म थे, लेकिन जैसे ही BPL SEASON 2 स्टार्ट हुआ वो फॉर्म में लौट आए और अभी भी उनका वो फॉर्म जारी है। 22 पर BATTING करते हुए सूरज।
धावसंख्या एकोणचाळीस. हो, यावेळेस बॉटम एंडचा वापर, बॉलला टर्न केलाय फॉरवर्ड स्क्वेअर लेग रिजनमध्ये. No chance for the fielder. Ball जातो सीमारेषा पार, मिळतोय चौकार आणि या चार धावांच्या वाढीने धावसंख्या जाऊन पोहोचते त्रेचाळीस या आकड्यावर. चांगल्या पद्धतीने धावांचा पाठलाग या ठिकाणी केला गेलेला आहे आणि आता अठरा बॉल्समध्ये गरज आहे तीस धावांची आणि या अठरा धावा बॉ-, बॉलमध्ये तीस धावा कशा पूर्ण केल्या जातील तो लेखाजोखा पोहोचवण्यासाठी आमंत्रित करतोय मायक्रोफोनवर बा-, अजय घरत यांच्या सोबतीला कुणालजी दाते यांना. ओव्हर टू you Ajayji.
धन्यवाद मनीष, बहुत अच्छा साथ आपने हमारा निभाया है BPL SEASON 2 में। और अब मेरे साथ कमेंट्री बॉक्स में जुड़ते हुए कुणाल दाते। कुणाल, 18 गेंदे 30 रन, 10 का आस्किंग रेट है। शुरुआत लाजवाब की है इस रन चेज में BALAJI GLOBAS INDUSTRIAL PARK ने। 3 ओवर में 43 रन, एक विकेट के नुकसान पर।
सूरज केनेला फॉर्म सापडलाय, ह्या प्लस पॉईंट आहे या मॅचमध्ये. सूरज जोशीच्या बरोबरीने सध्या त्याला खेळ करायचा आहे आणि येणाऱ्या अठरा बॉलमध्ये तीस रन करायचे आहेत. करंट रन रेटचा विचार केला तर चौदा पूर्णांक तेहतीसच्या सरासरीने सध्या खेळ सुरू आहे आणि मॅचमध्ये थोडीशी पकड तर मिळवलेली आहे BALAJI GLOBAS INDUSTRIAL PARKने, परंतु इथून देखील उलटफेर होऊ शकतो. जास्त वेळ घेऊ नका, सध्या ड्रिंक्स ब्रेक आहे, त्याच्यामुळे ड्रिंक्स ब्रेक नंतर पुन्हा एकदा खेळायला सुरुवात होईल.
CHALLENGE SPORTS के लिए कहीं ना कहीं समस्या ये रही है कि ज़्यादा विकेटें उनके गेंदबाज चटका नहीं पाए हैं। पहले 3 ओवर के खेल में सिर्फ एक ही विकेट उनको मिला है और बाउंड्रीज बचा नहीं पाए हैं बॉलर्स। 3 ओवर में 30 रनों की आवश्यकता। फील्ड तुरंत सजाना है, CHALLENGE SPORTS के कैप्टन से रिक्वेस्ट है, फील्ड आपको सजाना है।
चला फिल्डिंग लवकरात लवकर सजवा, कारण ड्रिंक्स ब्रेक संपन्न झालेला आहे. पाच वाजून अठ्ठेचाळीस मिनिटं झालेले आहेत आणि बारा मिनिटं आहेत तुमच्याकडे आता हे तीन षटक टाकण्यासाठी.
कुणाल, अरब शेख ने कहीं ना कहीं निराश किया है। 2 ओवर में 29 रन, कोई भी सफलता उनको नहीं मिली।
हो, थोडीशी निराशा झालेली असेल आरफ शेखच्या याही ओव्हरमध्ये. शेवटच्या काही जे बॉल आपण पाहिले तर त्याच्यावर दहा धावा आलेल्या आहेत आणि हेही षटक थोडंसं महागडं ठरलं आरफचं, परंतु इथून पुढे काय, येणाऱ्या अठरा बॉलमध्ये तीस धावांची आवश्यकता आहे. फार एंडकडून आता गोलंदाजी होईल. हाजी समद सेठ स्टँड एंडकडून आता बॉल बॉलिंग केली जाईल आणि ओव्हर नंबर चारमध्ये गोलंदाजीसाठी आलाय धीरज.
कंटिन्यू रखा गया है धीरज को, बॉलिंग में अभी भी कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। ये फ्रंटलाइन बॉलर है, फिर से विश्वास जताया गया है कप्तान द्वारा, उनको विश्वास है कि ये विकेट दिला सकते हैं, लेकिन विकेट के साथ किफायती गेंदबाजी भी करनी होगी। बहुत ज़्यादा समय खर्च किया जा रहा है।
फर्स्ट वॉर्निंग आता बॉलिंग करणाऱ्या टीमला आणि अकरा मिनिटं तुमच्याकडे आहेत तीन ओव्हर टाकण्यासाठी, कारण एक मिनिटं आता तुम्ही खर्च केलेला आहे. तीन ओव्हरचा खेळ आणि तीस धावांची आवश्यकता. लेफ्ट हँडेड बॅट्समन सूरज जोशीच्या बॅटमधून चांगला फटका, टायमिंग प्रॉपर, बॉल सीमा पार, जातोय सहा धावांसाठी षटकार.
किसी तरीके का कोई दबाव नहीं है दोनों भी बल्लेबाजों पर, यह स्पष्ट रूप से देखने को मिल रहा है। भले ही परिस्थितियां थोड़ी सी गेंदबाजों के लिए अनुकूल है, लेकिन इन दो बल्लेबाजों के अंदर बहुत क्षमता है अच्छी BATTING करने की, वही देखने को मिल रही है। बिल्कुल स्लॉट में गेंद थी, आगे रखी हुई, ऑन साइड में उड़ाया और छह रन हासिल किए।
काय टायमिंग होतं सूरज जोशी, काय टायमिंग. आणि इथे पाचशे चोपन्न क्रमांकाचा षटकार आहे. चला सेकंड वॉर्निंग बॉलिंग करणाऱ्या टीमसाठी हा सेकंड वॉर्निंग तुम्हाला देण्यात येते. त्याच्यामुळे इथून जर पुन्हा चूक केली तर आणखीन दोन रन कमी केल्या जातील पेनल्टीच्या स्वरूपामध्ये, त्याच्यामुळे थोडीशी घाई करा.
समीकरण बहुत आसान नजर आ रहा है, सत्रह गेंदें बची है, मात्र चौबीस रनों की आवश्यकता है BALAJI GLOBAS INDUSTRIAL PARK को ये सुपर एट का मैच जीतने के लिए।
सेमीफायनलमध्ये प्रवेश करायचा आहे. दोन्ही टीम संघर्ष करताना दिसत आहेत आतापर्यंत या खेळामध्ये. बोलत तयार राऊंड विकेट धीरज. फुलटॉस होता, बॅटची कडा घेत बॉल गेलाय गली रिजनमध्ये, फक्त दिशा दिली, डेलिकेट टच इथे दाखवत असताना, परंतु इथे ओव्हरथ्रोच्या स्वरूपामध्ये आणखीन धावा मिळतील. दोन रन पूर्ण, तिसऱ्या रनचा प्रयत्न चालवलाय, तिसरी रन पूर्ण होईल का? आणि तसं झालंय, तीन रन इथे पूर्ण केलेले आहेत. चांगली रनिंग बिटवीन द विकेट, खांदे झुकलेत आता अजय.
जी हाँ, मैं भी वही कहने वाला था कि बॉडी लैंग्वेज कहीं ना कहीं थोड़ी निगेटिव नजर आ रही है CHALLENGE SPORTS की। ये उम्मीद उनके खिलाड़ियों से बिल्कुल भी नहीं की जाती है और इतना बड़ा टूर्नामेंट यदि कुणाल आप खेल रहे हो तो कभी भी आपकी बॉडी लैंग्वेज नेगेटिव नहीं होनी चाहिए, अंत तक आपको संघर्ष करना चाहिए। अब देखिए बावन रन बन चुके हैं, सोलह गेंदों में मात्र इक्कीस रन चाहिए।
हो अगदी बरोबर तुम्ही उल्लेख केला. बॉडी लँग्वेज पहा या सर्वच खेळाडूंची, खांदे झुकलेले आहेत. पहिल्या बॉलवर षटकार आला, त्यानंतरच्या बॉलवर तीन रन आले, नऊ धावा या ओव्हरमध्ये देखील आलेल्या आहेत. धीरजने आतापर्यंत तेवीस धावा खर्च केल्यात, आठ बॉल त्याच्या स्पेलचे त्याने टाकलेले आहेत. म्हणजे दोन्हीही जे फ्रंटलाईन सीमर होते, दोन्हीही फ्रंटलाईन सीमर भरपूर महागडे ठरलेले आहेत टीम CHALLENGE SPORTSसाठी. ही लाईन चांगली आहे. स्विंग अँड मिस, पिचिंग झाल्यानंतर सरळ जातोय बॉल विकेट किपरच्या हातामध्ये, बीट करून, आणि हा एक चांगला डॉट बॉल.
उछाल थोड़ा ज़्यादा था, नहीं तो बैट्समैन बोल्ड भी आउट हो सकते थे, क्योंकि बिल्कुल मिडिल स्टंप की दिशा में ये गेंद थी और स्टंप्स के ऊपर से निकल गई है। बड़े अटपटे ढंग से खेलने का प्रयास किया था वहां पर सूरज ने।
पिचिंग झाल्यानंतर अगदी सरळ राहिला हा बॉल, चांगली लाईन होती धीरज धुमाळेची.
हा ball away from the body, काय फटका आहे, चांगला स्क्वेअर ड्राईव्ह, बॉल थांबणार नाही आणि हा येतोय सूरज केनेच्या बॅटमधून चौकार.
और यही कहीं ना कहीं कमजोरी रही है CHALLENGE SPORTS के लिए इस पारी में। दोनों भी गेंदबाजों को हमने देखा है, एक दो अच्छी गेंदें की है, लेकिन उसके अलावा वो निरंतरता देखने को नहीं मिली है। इस बार जगह दे बैठे और बहुत खूबसूरती के साथ स्क्वायर कट किया था चार रनों के लिए।
काय फटका होता, काय फटका होता, नजाकत, ताकद, टायमिंगच्या जोरावर स्क्वेअर ड्राईव्ह इथे सजवला आणि डीपमध्ये हा बॉल सीमारेषा पलीकडे चार रन. छप्पन्न धावा, चौदा बॉलमध्ये सतरा रनची आवश्यकता. चौदा बॉल आणि सतरा रन हे समीकरण या मॅचमध्ये. स्टेप आउट करत खेळण्याचा प्रयत्न, यॉर्कर टाकला, पहिलेच ओळखलं यावेळेला फलंदाजाला बॉलर धीरज धुमाळेने. इथे फक्त एकच रन मिळेल सूरजला या सिंगलच्या जोरावर. धावसंख्येमध्ये आकार येतोय, रन झालेले आहेत स्कोर बोर्डवर सत्तावन्न.
यहाँ से अब केवल और सोलह रनों की आवश्यकता है तेरह गेंदों में जीतने के लिए BALAJI GLOBUS INDUSTRIAL PARK को। बहुत ही मजबूत स्थिति में नजर आ रही है BALAJI GLOBUS INDUSTRIAL PARK.
पुढचा बॉल राऊंड विकेटने धीरज धुमाळे आणि यावेळेला चांगली लाईन होती, शरीराचा इथे वेध घेतलाय, तत्पूर्वी एक रन मिळेल. पाहूया पंचांचा इशारा, मला वाटतं बॅटला ब्रश झालाय कदाचित हा बॉल. अशा पद्धतीने ओव्हरची होते समाप्ती. चार ओव्हरचा खेळ इथे संपलाय. चार ओव्हरच्या समाप्तीनंतर अठ्ठावन्न रन झालेले आहेत आणि आता येणाऱ्या बारा बॉलमध्ये आवश्यकता आहे पंधरा रनची. बारा चेंडू आणि पंधरा रन.
खेले क्रिकेट का ये रन्स भी बचाए जा सकते हैं, लेकिन उसके लिए बहुत अच्छी गेंदबाजी की आवश्यकता है। बारह के बारह बहुत बेहतरीन गेंदें करनी होगी, तब जाकर CHALLENGE SPORTS मैच जीत सकती है। बारह गेंदे पंद्रह रन, फील्ड तुरंत सजाना है। CHALLENGE SPORTS के कैप्टन से रिक्वेस्ट है, समय बिल्कुल भी आपको बर्बाद नहीं करना है। धीरज ने भी देखिए पिछले ओवर में क्या किया कि तीन अच्छी गेंदें की, तीन कमजोर गेंदें की, उस वजह से ये ओवर भी महंगा रहा। पहले ओवर में चौदह रन, दूसरे ओवर में चौदह रन, तीसरे ओवर में पंद्रह और चौथे ओवर में भी पंद्रह रन आए।
काय सिक्वेन्स आहे, चौदा चौदा पंधरा पंधरा, म्हणजेच मागील दोन ओव्हरमध्ये तीस रन आणि त्याच्या अगोदरच्या दोन ओव्हरमध्ये अठ्ठावीस रन, त्याच्यामुळे रन झालेत अठ्ठावन्न. चौदा पूर्णांक पन्नासच्या सरासरीने करंट रन रेट हा आपण पाहतोय. या मॅचमध्ये लक्ष ठेवण्यात आलं होतं त्र्याहत्तर रनचं, म्हणजे पंधरा रनची आवश्यकता आहे. बारा बॉलचा खेळ शिल्लक असेल आणि आता मुख्य व्यासपीठ एंडकडून बॉलिंग सुरू होईल. आकिब खान, भविष्य भवितव्य पूर्णपणे त्याच्या हातात. लेफ्ट हँडेड बॅट्समन मैदानामध्ये खेळतोय सूरज जोशी. सूरज केनेने एकतीस रन केले. सूरज जोशी अकरावर खेळतोय, चार बॉल त्याने फेस केलेत. लॉंग ऑन ला एक उत्तुंग षटकार मगाशी ठोकला होता. महत्वाची इनिंग. केतन आउट झाल्यानंतर दबावच दिसलेला नाहीये या मॅचमध्ये. अकीब बॉलिंग मार्कवर, बारा बॉल आणि पंधरा रन. जास्त वेळ घेऊ नका, दोन वॉर्निंग्स तुम्हाला देण्यात आलेल्या आहेत.
पहिला बॉल यावेळेला पंचाकडे स्ट्रॉंग अपील केली आणि इथे तत्पूर्वी एक रन पूर्ण केली जाते. लेग बाईचा इशारा इथे पंचांच्या माध्यमातून अवांतर स्वरूपामध्ये धावामध्ये भर पडते. रन झालेले आहेत एकोणसाठ.
अच्छी गेंद थी, पैर पर लगी थी, लेकिन एक आसान निर्णय था अंपायर के लिए क्योंकि बैट्समैन ऑफ स्टंप के बाहर खेल रहे थे, impact outside the line of off stump था, उस वजह से अपील को ठुकरा दिया है वहां पर अंपायर गोकुल पाटिल ने। अच्छी शुरुआत जरूर की है और ये शुरुआत जारी रखनी होगी अंत तक गेंदबाज आकिब को। आकिब को प्रयास करना होगा कि अंतिम ओवर तक ये मैच लेकर जाए।
हो, अगदी बरोबर आहे. अकरा बॉलमध्ये आता चौदा धावांची आवश्यकता. क्षेत्ररक्षणामध्ये थोडासा बदलाव इथे केला जातोय. राईट हँडेड बॅट्समनसाठी क्षेत्ररक्षण सजवलं गेलंय. डीपिश पॉईंट ठेवण्यात आलेला एक्स्ट्रा कव्हर आहे डीपमध्ये. पाहूया या बॉलवर काय लाईन आणि लेंथ असेल अकीब खानची. सूरज केने दमदार खेळलाय. वेळेच्या बाबतीत सहकार्य करा, जास्त वेळ घेऊ नका. अकरा बॉल आणि चौदा रन. पुढे सरसावलाय, स्टेप आउट करत, वा वा वा, what a shot. बॉल सीमारेषा पलीकडे. सूरज केनेच्या बॅट मधून आणखीन एक वाईडिश लॉंग ऑफला षटकार.
One of the best strokes of the tournament. क्या कमाल की टाइमिंग है। ऑन द राइज खेला, आगे निकले थे, गेंद की पिच तक नहीं थे, थोड़ा सा अपने आप को रूम दिया, सामने लॉफ्ट किया उन्होंने, बल्ले के बीचों बीच लेकर लॉन्ग ऑफ सीमा रेखा के बाहर शानदार छक्का।
काय टायमिंग होतं सूरज केनेच्या बॅटमधून हा षटकार आलाय आणि त्याच्यानंतर कमबॅक, वेगाने कमबॅक केलेला आहे अकीब खानने. चांगली गोलंदाजी.
और अब एक आध डॉट गेंद खेलते हैं तो शायद ज़्यादा दबाव नहीं होगा बल्लेबाजों पर, क्योंकि गेंदें ज़्यादा है, रन्स कम बनाने हैं। आठ रन चाहिए, नौ गेंदें शेष।
नऊ बॉलमध्ये आठ रनची आवश्यकता आहे. सूरज केने स्ट्रायकिंग एंडला. हाफ ट्रॅकर, एक वेगळा फटका आपल्याला पाहायला मिळतोय. टेनिसमध्ये ज्या पद्धतीने रॅकेट चालते अगदी तसा रॅकेट स्ट्रोक पाहायला मिळाला समोर आणि तो तत्पूर्वी दोन धावा इथे पूर्ण करत असताना सूरज केने.
देखिए इस दफ़ा स्ट्रोक उतना अच्छा नहीं था, वन फॉर द ओवर का इशारा किया है अंपायर ने गेंदबाज को। आकिब खान भी बाउंसर डाल सकते हैं, ये उन्होंने दिखा दिया है, लेकिन फील्डर की उतनी ज़्यादा वहाँ पर प्रशंसा नहीं की जा सकती है, उनका साथ मिला नहीं पूरी तरह से गेंदबाज को। दो रन पूरे।
यावेळेला तर खालीच राहिलाय बॉल, शूटर बॉल आणि इथे मात्र विकेट किपर बीट आणि लॉंग स्टॉप रिजन मध्ये क्षेत्ररक्षक देखील बीट होतोय. तत्पूर्वी दोन धावा इथे पूर्ण केल्या जात आहेत, बायच्या स्वरूपामध्ये असतील.
साधारण प्रदर्शन देखने को मिला है CHALLENGE SPORTS का इस पारी में। गेंदबाजी भी उतनी अच्छी रही नहीं है और फील्डर्स का भी उतना अच्छा योगदान देखने को नहीं मिला है। दो रनों से स्कोर आगे बढ़ता हुआ 69, उनहत्तर रन। अब केवल चार रन दूर है जीत से BALAJI GLOBAS INDUSTRIAL PARK। सात गेंदे शेष।
सात बॉलमध्ये चार रन. सेमी फायनलचं तिकीट इथे आणखीन एका संघाला मिळेल. सुपर एट मधला हा शेवटचा सामना आपल्या समोर रंगताना दिसतोय. पाहूया कुठला संघ सेमी फायनलमध्ये दाखल होईल. फक्त चार रन दूर आहे.
आणि यावेळेला बीट करून बॉल विकेट कीपरकडे जाईल. ओव्हरची होते समाप्ती. अशा पद्धतीने पाच ओव्हरचा खेळ इथे संपलाय. पाच ओव्हरच्या समाप्तीनंतर एकोणसत्तर रन झाले स्कोर बोर्डवर आणि येणाऱ्या सहा बॉलमध्ये चार धावांची आवश्यकता आहे टीम BALAJI GLOBAS INDUSTRIAL PARKला.
हालांकि पूरे टूर्नामेंट में ऐसा देखने को नहीं मिला है कि किसी गेंदबाज ने आखिरी ओवर में चार रन बचाए हो, लेकिन उसका मतलब ये नहीं कि इस बार भी बचाए नहीं जाएंगे। कुछ भी हो सकता है, क्रिकेट का खेल है। पलड़ा जरूर भारी है BALAJI GLOBAS INDUSTRIAL PARK का। छह गेंदे और जीतने के लिए चार रन चाहिए। फील्ड तुरंत सजाना है। CHALLENGE SPORTS के कैप्टन से रिक्वेस्ट है। सुपर एट का पहला मुकाबला जो खेला गया था वो आगरी राजा पोगाव और आर डी ट्रिपल फोर जीरो ओली के बीच में रहा था, जिसको आर डी ने जीता। उसके बाद मायरा स्पोर्ट्स को मात दी जागृत मराठा रानाल ने, और तीसरा सुपर एट का जो मैच था उसको जॉली स्पोर्ट्स कामतघर ने जीता मैगी इलेवन के विरुद्ध। तो ये तीन टीमें क्वालिफाई कर चुकी है सुपर फोर के लिए और इस समय सुपर एट का अंतिम मैच चल रहा है भिवंडी प्रीमियर लीग SEASON 2 में CHALLENGE SPORTS और BALAJI GLOBAS INDUSTRIAL PARK के बीच में।
चार धावांची आवश्यकता असेल या मॅचमध्ये सामना जिंकण्यासाठी. सेमी फायनलिस्ट चौथा संघ कुठला असेल हे मात्र या सामन्यामधून आपल्याला नक्की समजेल. उद्या भिवंडी प्रीमियर लीगचा अंतिम दिवस, शेवटचं षटक, चार रन डिफेंड करायचे आहेत CHALLENGE SPORTSला आणि त्यांच्यासाठी हे चॅलेंजिंगच असेल. त्यांच्यासमोर सेट बॅट्समन दोन्हीही सूरज चांगले खेळलेत. शेवटच्या ओव्हरमध्ये स्वतः बिलालने हे षटक स्वीकारलंय. पाहूया बिलाल आपल्या टीमला इथे तारेल का? हा भिवंडीचा लाल, नाव बिलाल. BATTINGमध्ये तर दमदार परफॉर्मन्स त्याने दिलाय. अनेक सामन्यामध्ये एकाकी किल्ला लढवत सामने जिंकून दिले चॅलेंजला. कोण विसरेल तो एकशे सहा रन चेस करत असताना सामना. पहिला बॉल टर्न केला ऑन साईडला, बॅकवर्ड स्क्वेअर लेगला डीपमध्ये क्षेत्ररक्षक धावतायत. एक रन पूर्ण होते आणि एकाच धावेवर समाधान इथे पाहायला मिळेल. अजूनही या मॅचमध्ये चुरस कायम आहे. तीन धावांची आवश्यकता आहे येणाऱ्या पाच बॉलचा खेळ शिल्लक. पाच बॉल आणि तीन रन.
डॉट बॉल्स की सख्त आवश्यकता है इस समय CHALLENGE SPORTS को। बिलाल के अंदर वो क्षमता है कि वो डॉट गेंदें कर सकते हैं। मुश्किल है ज़रूर पांच गेंदों में तीन रन डिफेंड करना, लेकिन कोशिश ज़रूर की जाएगी बिलाल द्वारा। बिलाल ने खुद के कंधों पर जिम्मेदारी ली है, आखिरी ओवर उन्होंने मांग कर लिया है कप्तान से।
सूरज केने पाहूया त्याची रणनीती काय असेल, तो कसा खेळेल बिलालला. अनुभव प्रचंड मोठा आहे बिलालकडे. क्षेत्ररक्षणामध्ये पुन्हा एकदा हलकासा बदलाव करत असताना डीप बॅकवर्ड स्क्वेअर लेगचा क्षेत्ररक्षक मला वाटते थर्टी एट सर्कलच्या आतमध्ये त्याने बोलवलाय आणि वाईडिश लॉंग ऑफ आणि एक्स्ट्रा कव्हरच्या मध्ये एक क्षेत्ररक्षक त्याने सजवलाय. ही रणनीती पाहूया किती कामी येईल राईट हँडेड बॅट्समन सूरजसाठी. पाच बॉलचा खेळ शिल्लक, तीन रन करायचे आहेत. शॉर्ट बॉल होता, खराब लाईन होती बिलालची. अंपायर सिग्नल फारुख बर्डी इथे इशारा करत असताना हा व्हाईट बॉल आहे, त्याच्यामुळे फक्त आता दोन रन दूर आहे विजयापासून आणि सेमीफायनल पासून टीम BALAJI GLOBAS INDUSTRIAL PARK.
कंगाली में आटा गीला कर रहे हैं बिलाल।
हलक्या हाताने फक्त दिशा दिली, डेलिकेट टच इथे दाखवत असताना लेटकट आणि तोपर्यंत एक रन मिळते. स्कोर लेवल एका धावेची आवश्यकता BALAJI GLOBUS INDUSTRIAL PARKला. प्रसिद्ध उद्योजक बिल गेट्स यांचं एक वाक्य आहे, ते मला इथे आठवतंय. यशामुळे आपली ओळख लोकांना होते आणि अपयशामुळे लोकांची ओळख आपल्याला होते. या मॅचमधून हे शिकण्यासारखं आहे. आज एक संघ जिंकेल तो संघ सेमीफायनलमध्ये दाखल होईल आणि आता फक्त एक रन दूर आहे. BALAJI GLOBUS INDUSTRIAL PARKसाठी हा फटका कट शॉट आणि बॉलला पाठवलंय डीप बॅकवर्ड पॉइंट बाउंड्री लाईनच्या बाहेर. विजयी चौकार इथे ठोकलाय सूरज जोशीने आणि BALAJI GLOBUS INDUSTRIAL PARK हा संघ या स्पर्धेच्या सेमीफायनलमध्ये दाखल होतोय. विराज चोरगे साहेब आणि वीरेन चोरगे साहेब यांचा हा संघ या स्पर्धेच्या सेमीफायनलमध्ये दाखल झालाय. संघ मालक नक्की खुश असतील. Well played team BALAJI GLOBUS INDUSTRIAL PARK. Hard luck team CHALLENGE SPORTS.
लाजवाब प्रदर्शन इस नॉकआउट मैच में BALAJI GLOBUS INDUSTRIAL PARK द्वारा सूरज केने ने कमाल की पारी खेली है, उनतालीस रन बनाकर नाबाद रहे। केतन मात्रे ने अच्छा फ्लाइंग स्टार्ट दिया, पहले विकेट के लिए अट्ठाईस रनों की साझेदारी, पावर प्ले का अच्छा लाभ उठाया दोनों बल्लेबाजों ने और आखिरकार छठे ओवर में चार गेंदें शेष रहते हुए ये मुकाबला जीता है। तीन गेंदें शेष रहते हुए बल्कि नौ विकेटों से भव्य जीत दर्ज की है BALAJI GLOBUS INDUSTRIAL PARK ने।
Well, one more time, extending a very warm welcome to everybody watching us from their TV screens, mobile screens, and everybody in the stadium. Heartily, heartily welcome. Right now, we are again at the presentation box, जहां हम सराहेंगे आज के आखिरी मैच के मैन ऑफ द मैच को।
Thank you madam, thank you madam. अ, दर्शकों से रिक्वेस्ट है, आपको मैदान में नहीं जाना है, प्लीज मैदान खाली करना है। पायनियर स्पोर्ट्स के वॉलेंटियर्स आपको वहां पर ध्यान देना है। दर्शकों से रिक्वेस्ट है कि आपको मैदान में नहीं जाना है।
तो अब यहाँ पर हम सराहने वाले हैं हमारे मैन ऑफ द मैच को। तो आज का दसवां दिन बहुत ही अच्छा रहा, बहुत अच्छे अच्छे मैचेस देखने को मिले, बहुत अच्छी इनिंग्स खेली हैं सारे प्लेयर्स ने यहाँ पर। And you guys are watching BC4 and Altaf Bali presents Bhiwandi Premier League SEASON 2। ये नहीं देखा तो क्या देखा। अब मैं बुलाना चाहूंगी मेरे को कमेंटेटर को यहाँ पर हमारे साथ, ताकि हम बुलाएं हमारे गेस्ट्स को, और last but not the least हम बुलाएंगे मैन ऑफ द मैच। मेरे ख्याल में काफ़ी जाहिर सी बात है कौन होने वाले हैं मैन ऑफ द मैच, और फिर भी देखते हैं।
Thank you so much Prerna Gupta. तो यहाँ पर हम थोड़ी देर में हमारे मेहमानों को बुलाना चाहेंगे प्रेजेंटेशन सेरेमनी के लिए। आज का ये अंतिम मुकाबला था और किस तरह से आपने एंजॉय किया?
बहुत मज़ा आया, बिल्कुल कांटे की टक्कर थी। और जैसे कि अ, मैंने यहाँ पर आने के बाद, भिवंडी में आने के बाद क्रिकेट के बारे में समझा है और जाना है, लास्ट में जो चार रन रहते हैं वो चेज करना बहुत डिफिकल्ट होता है। आप ही की कमेंट्री से सीखा है मैंने ये।
जी हाँ, दबाव थोड़ा ज़्यादा रहता है आखिरी ओवर में, खास तौर पर 15-20 रन बनाने होते हैं तो दबाव नहीं रहता है, लेकिन जब छः बॉल छः या फिर less than run ball equation रहता है तो थोड़ा सा दबाव ज़्यादा रहता है बल्लेबाजों पर, क्योंकि मन में थोड़ी सी दुविधा रहती है, उनके पास ऑप्शन ज़्यादा रहते हैं, बड़े शॉट भी खेल सकते हैं या फिर छोटी बैकलिप का उपयोग करते हुए सिंगल डबल लेकर भी मैच जीता जा सकता है, लेकिन वो चुनाव बहुत इंपॉर्टेंट होता है। लेकिन हमने देखा कि आखिरी ओवर में कूल रहे बल्लेबाज और आसानी से मैच फिनिश किया BALAJI GLOBAS INDUSTRIAL PARK ने।
बिल्कुल। अच्छा, आप मुझे बताइए, मैं सबसे यहाँ पर पूछना चाहती हूँ, जितने भी कमेंटेटर्स हैं, इतने टाइम से आप यहाँ पे कमेंट्री करें, आपका फेवरेट प्लेयर कौन है BHIWANDI TENNIS CRICKET में?
देखिए, इस <laughs> सवाल का जवाब मैं टूर्नामेंट खत्म होने के बाद जरूर दूंगा।
क्या बात है, सस्पेंस।
तो मेहमानों को हम बुलाते हैं। आदरणीय विराज चोरगे साहब, आपसे रिक्वेस्ट है आपको यहाँ पर आना है। सम्माननीय महबूब गौरी साहब, राजस्थान रॉयल्स के ओनर, आपसे भी रिक्वेस्ट है आपको भी आना है। साथ में रजी कुंवारी साहब से भी हम रिक्वेस्ट करते हैं आपको भी आना है। एजाज मोमिन साहब भी हमारे बीच में है, उनसे भी हम रिक्वेस्ट करते हैं आपको भी आना है। और साथ में फराज मोमिन साहब, आपसे भी रिक्वेस्ट मैं करता हूँ आपको भी आना है।
फराज जी से दरखास्त है कि वो स्टेज पर आ जाएं।
रवीश भाई भी हमारे बीच में मौजूद है, उनसे भी मैं दरख्वास्त करता हूँ आपको भी आना है यहाँ पर हमारे प्रेजेंटेशन बॉक्स में। इन
वेलकम वेलकम, आ जाइए। बीच में आपका आना बहुत ज़रूरी है, आपके लिए गाना गाया जाता है। सिद्दीक जी होते अभी तो गाना गाते, मेरे महबूब कयामत होगी। सेंटर आ जाइए।
सुपर एट का आखिरी मुकाबला खेला गया थोड़ी देर पहले यहाँ पर भिवंडी के ऐतिहासिक परशुराम टावरे स्टेडियम में। BALAJI GLOBAS INDUSTRIAL PARK ने उस मैच को जीता CHALLENGE SPORTS को हराकर, और इस मैच में जीत में नायक बने हैं सूरज केने, और वही है इस मैच के मैन ऑफ द मैच।
वू, जोरदार तालियां।
कांग्रेचुलेशंस सूरज।
उनतालीस रनों की नाबाद मैच जिताऊ पारी। सबसे पहले हम लापास बोटिक का शर्ट दे रहे हैं विराज चोरगे साहब के शुभ हाथों से। उसके बाद फराज रवीश मोमिन साहब के शुभ हाथों से ये गिफ्ट हैम्पर हम दे रहे हैं। उसके बाद ड्रीम होममेड केक का केक हम देने जा रहे हैं महबूब गोरी साहब के शुभ हाथों से। And last but not least acrylic art two की शानदार मैन ऑफ द मैच की ट्रॉफी फराज मोमिन साहब के शुभ हाथों से और उन्हीं द्वारा ये उनके ही द्वारा स्पॉन्सर की गई है। सभी मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। मेहमानों से रिक्वेस्ट है कि मंच पर जाकर विराजमान हो जाए। सूरज केने से थोड़ी बातचीत जरूर हम करना चाहेंगे। यस प्रेरणा।
सूरज अस्त हो गया है लेकिन आप और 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 ऊपर ही जा रहे हैं, बहुत अच्छा खेले, आप क्या कहना चाहेंगे?
इतना ही कहना चाहूँगा, टीम को ज़रूरत थी तब BATTING हुई तो बहुत अच्छा लग रहा है।
अच्छा, ये आप बताइए, आपके आइडल कौन है? आपने हमेशा से किसको फॉलो किया है क्रिकेट में?
भिवंडी में जितने भी बड़े नाम हैं, ज- मनोज भोईर से लेके विश्वास म्हात्रे और अजय भोईर, बहुत सारे नाम है, ऋषि भाई है, ये सब ये सब मेरे आइडल है, सबको देखता हूँ। उन्होंने जितना अच्छा किया है उतने आसपास जाने की कोशिश करूँगा।
मैन ऑफ द मैच बहुत सारे जीते होंगे, लेकिन ये BPL का मैन ऑफ द मैच है, इसकी क्या अहमियत है आपके लिए?
इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है क्योंकि मेरी टीम अभी सेमीफाइनल में पहुंची है और मेरे प्लेयर्स की खुशी देख के मुझे बहुत अच्छा लग रहा है।
That is so nice of you. Thank you so much for answering all these questions. Congratulations.
बहुत बहुत मुबारक हो सूरज, बहुत अच्छा खेले हो आप और उम्मीद करते हैं कि कल के अंतिम दिन में भी इसी तरह से आप खेलोगे। दोस्तों यहाँ पर एक विशेष सम्मान हम करने जा रहे हैं ऑल इंडिया आइकॉन प्लेयर का, और वो ऑल इंडिया आइकॉन प्लेयर है BALAJI GLOBAS INDUSTRIAL PARK के केतन म्हात्रे। आइए केतन, आपको मंच पर आना है।
केतन आ जाइए।
ऑल इंडिया आइकॉन प्लेयर्स के लिए जनाब फरहान पटेल साहब, मापोली की मशहूर पर्सनालिटी, उनकी ओर से 18 तोहफे दिए गए हैं और हर आइकॉन प्लेयर को ये तोहफा हम दे रहे हैं BPL में, तो उनके हम शुक्रगुजार हैं। शादाब खोतकर साहब यहाँ पर मौजूद है, साथ में महबूब गोरी साहब भी है। दोनों हमारे मेहमानों की शुभ हाथों से यहाँ पर ये इज्जत अफजाई हम कर।